Hello everyone, welcome to the class. This is Abhishek Sahu. Guys, आज हम इस वीडियो में पढ़ने वाले हैं Class 11 Physics का Chapter 10 Mechanical Properties of Fluid in just one shot. Guys, ये वन शॉट हर बार की तरह एकदम बेस्ट होने वाला है। आप जब इस वीडियो के एंड में पहुंचोगे, ट्रस्ट मी गाइस, आप कमेंट सेक्शन में ये बताए बिना नहीं जाओगे, सर मुझे ये चैप्टर आज से पहले इतना आसान कभी नहीं लगा। ट्रस्ट मी गाइस, आपको ये वन शॉट पूरी फील देगा और आपको ना मजा आ जाएगा। बस सर इससे पहले मैकेनिकल प्रॉपर्टीज ऑफ फ्लूइड इतना आसान नहीं था, आपने इसको बहुत आसान बना दिया, आप कह करके जाओगे। और यही मेरा काम है कि हर एक टफ चैप्टर जो आपको लगता है उसको आसान कर देंगे। ठीक, तो अगर आप चाहते हैं कि इस चैप्टर के जो इजीएस्ट नोट्स डाउनलोड कर लें तो इसके लिए आपको हमारा Telegram channel Abhishek Sahu sir physics को ज्वाइन करना है और वहां से नोट्स को आप डाउनलोड कर लेंगे। इसके साथ ही हर एक चैप्टर जो फिजिक्स के हो चुके हैं उन सभी के नोट्स आपको यहां पे मिल जाएंगे। टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करने की जो लिंक है ये मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, लेकिन कई बार लिंक काम नहीं करती है तो आप इस Telegram channel Abhishek Sahu sir physics को मैनुअली सर्च कर लेंगे टेलीग्राम पर जाकर के और वहां ज्वाइन करके आप नोट्स को डाउनलोड कर सकते हैं फाइल वाले सेक्शन में जाकर के, और वैसे भी आपको मैसेज इसमें मिल जाएगा। चलिए तो स्टार्ट करते हैं फ्लूइड। देखो फ्लूइड में बच्चे कई बार कई बार बच्चे सोच रहे, सारे नहीं, आप तो बुद्धिमान हो, आज सारे बच्चे नहीं, लेकिन कुछ एक बच्चे जरूर सोच लेते हैं कि फ्लूइड मतलब लिक्विड, लेकिन ये चीज गलत है। फ्लूइड का मतलब है एनीथिंग that can flow. भाई कोई भी चीज जो फ्लो कर सके, any substance that can flow, आप उसको कैसी कैटेगरी में लेकर के आओगे, फ्लूइड कैटेगरी। जैसे कि गैसेस, फ्लो मतलब बहना, गैसेस अगर बह रही हैं, फ्लो कर रही हैं, तो गैसेस भी फ्लूइड है। लिक्विड जैसे कि पानी, अगर वो भी फ्लो कर सकता है तो फिर वो भी फ्लूइड है। तो बेसिकली जो फ्लूइड होता है इसको हम दो टाइप का बोल सकते हैं कि लिक्विड भी फ्लूइड है और गैसेस भी फ्लूइड है। क्लियर है ना? अब फ्लूइड की कुछ बेसिक प्रॉपर्टीज होती हैं, जैसे कि आप ये देखिए कि फ्लूइड का जो एटॉमिक जो कंपोजिशन होता है ये रैंडम होता है। अगर आप ये देखेंगे कि सॉलिड में, किसमें, सॉलिड में जो एटम्स का अरेंजमेंट होता है ये प्रॉपर तरीके से होता है, है ना, एकदम पैक तरीके से होता है, हाँ, और एक प्रॉपर स्ट्रक्चर होता है। जबकि फ्लूइड में, जो कि लिक्विड और गैसेस दोनों की हम बात कर रहे हैं, तो उनमें जो एटम्स का अरेंजमेंट होता है ये कैसा होता है, रैंडम होता है। कैसा होता है, देखो रैंडम होता है, रैंडम होता है। क्लियर? फ्लूइड का खुद का कोई शेप और खुद का कोई साइज नहीं होता। जिस कंटेनर में आप इसको भर देंगे उस कंटेनर का ये शेप ऑक्यूपाई कर लेता है। जैसे कि यहां पे देख लो, यहां देख लो, यहां देख लो, समझे नाउ। एक जरूरी और इंपॉर्टेंट पॉइंट यह है फ्लूइड के बारे में कि fluid can not withstand shear stress. आप ये समझो कि शियर स्ट्रेस समझते हो, जैसे हमने mechanical mechanical properties of solid में पढ़ा हुआ था कि अगर आप किसी सरफेस के टेंजेंशियल या पैरेलल फोर्स लगाएंगे तो क्या होता है कि बॉडी इस तरीके से तिरछी हो जाती है। ऐसे ये देखो, ये मेरे पास एक बॉडी है, ये लोअर सरफेस, ये इसकी अपर सरफेस। अगर मैं इसके अपर सरफेस पे ऐसे पैरेलल फोर्स लगाता हूं तो ये बॉडी देखो ये बॉडी पैरेलल इस तरीके से हो गई, मतलब इसकी नीचे वाली सरफेस अपनी जगह पे टिकी रही, ऊपर वाली सरफेस से तिरछी हो गई। तो इसका मतलब है ये शियर स्ट्रेस को झेल गई, ठीक, ये इस स्ट्रेस को झेल गई, मतलब लोअर सरफेस अभी भी टिकी है। जबकि लिक्विड में ऐसा नहीं होता, गैसेस में ऐसा नहीं होता कि आप गैस की अपर सरफेस पे फोर्स लगा दो या लिक्विड के अपर सरफेस पे फोर्स लगाओ और नीचे वाली सरफेस से कुछ हो ही ना, है ना। तो हम ये बोल सकते हैं कि it can not withstand tangential और shear stress for an indefinite period, it begins to flow when shear stress is applied. जब भी shear stress apply करी जाती है तो ये जो लिक्विड है या गैस है या मैं कह सकता हूं फ्लूइड है, ये फ्लो करना स्टार्ट कर देता है। सॉलिड बियर कर जाते हैं, विदस्टैंड कर जाते हैं, लेकिन फ्लूइड नहीं उनको विदस्टैंड कर पाते, मतलब झेल नहीं पाते, आसान शब्दों में हम कहें तो। नाउ आगे हम बढ़ेंगे difference between liquid and gas. देखो आप जानते हैं कि फ्लूइड में दोनों आते हैं, लिक्विड भी और गैस भी, लेकिन इन दोनों में डिफरेंस क्या है? तो इन दोनों के बीच में सिर्फ एक बहुत बड़ा डिफरेंस है, बहुत बड़ा मैंने कहा क्या कि लिक्विड is incompressible, liquid को आप कंप्रेस नहीं कर सकते। जैसे अगर मेरे पास ना, मैं मेरे पास यहां गिलास नहीं है, लेकिन मेरे पास अगर आधा गिलास पानी है और उस ग्लास में मैं एक पिस्टन लगाऊं, इस तरीके से इसको दबाने की कोशिश करूं, तो ये पिस्टन जो होगा इस आधे ग्लास पानी को और कम नहीं कर सकता। देखो यहां पर आपने देखा कि लिक्विड यहां तक भरा हुआ है, पिस्टन अभी ऊपर है, आपने इसको दबाया तो आप कितना भी दबा लें लिक्विड इनकम्प्रेसिबल है। लिक्विड में लिक्विड का जो जो डेंसिटी है इसमें चेंज नहीं आएगा, हाँ लिक्विड और ज्यादा नहीं कंप्रेस होगा। तो इसको हमने क्या बोला कि फ्लूइड में, फ्लूइड दो टाइप के हैं, लिक्विड और गैसेस, तो लिक्विड कंप्रेस नहीं होते, जबकि जबकि गैसेस क्या होती है, गैसेस की तो टेंडेंसी होती है कि इट ऑक्यूपाइज मैक्सिमम वॉल्यूम। तो गैसेस क्या होती हैं, गैसेस तो भाई नॉर्मल प्रेशर पे भी होगी तो जितना ज्यादा जो है मतलब वॉल्यूम घेर सकती है उतना घेरती है। उसके बाद आप चाहो पिस्टन वगैरह से आप इसको कंप्रेस भी कर सकते हो, आप इसको दबा सकते हो। जैसे आप देखते हैं कि बहुत सारी गैस को सिलेंडर के अंदर कंप्रेस कर देते हैं, परफ्यूम को भी एक छोटे सिलेंडर के अंदर कंप्रेस करके भर देते हैं, फिर बाहर निकलती है, फिर वो जो है फैल जाती है। हाँ, तो गैसेस को तो आप कंप्रेस कर सकते हो, जबकि लिक्विड को आप कंप्रेस नहीं कर सकते। ये इनके बीच में एक मेजर मेजर मैं कहूंगा डिफरेंस होता है। क्लियर? आगे बढ़ेंगे। थ्रस्ट ऑफ लिक्विड, देखिए बेसिकली थ्रस्ट ऑफ लिक्विड क्या होता है। देखो मैं आपसे एक, एक, एक बात कहता हूं, जैसे मान के चलो कि मैंने लिक्विड के अंदर एक कंटेनर रख दिया, तो लिक्विड उसको दबाएगा कि नहीं दबाएगा? चारों तरफ से लिक्विड दबाएगा ना। देखो एक बात बताओ कि मैं पानी में ऐसे डूब गया या मैं खुद से बैठ गया तो पानी मुझसे ऊपर ऊपर से भी नीचे फोर्स लगाएगा, साइड वाला पानी मेरे कॉन्टेक्ट में है, इस साइड वाला भी है, इस साइड वाला भी है, पीछे वाला भी है। तो देखो, तो कोई भी बॉडी जब पानी में होती है तो पानी, मैं जब पानी कह रहा हूं ना तो आप लिक्विड इसको बोले, क्या समझ ले, लिक्विड। तो कोई भी बॉडी जब लिक्विड में होती है तो वो लिक्विड उस पर फोर्स लगाता है, लेकिन फोर्स भी तो अलग-अलग तरीके से लग सकता है, ऐसे एंगल पे भी, ऐसे एंगल पे भी, ऐसे भी, ऐसे भी, तो फोर्स अलग-अलग तरीके से लग सकता है। लेकिन लिक्विड हमेशा फोर्स लगाता है परपेंडिकुलर टू the surface. कैसे फोर्स लगाता है? हमेशा फोर्स लगाता है The total force exerted by liquid on any surface called thrust, ठीक है। और थ्रस्ट कैसा होता है? It is always perpendicular to the surface. तो लिक्विड कैसे फोर्स लगाता है? परपेंडिकुलर टू द सरफेस, समझे? और इसी perpendicular to the surface force को जो कि लिक्विड लगाता है, इसको हम बोलते हैं थ्रस्ट। क्या बोलते हैं इसको? हम बोलते हैं थ्रस्ट। थ्रस्ट क्या है? Thrust is the force exerted by liquid on any body, और जो फोर्स होता है it is always perpendicular to the surface, और इस perpendicular to the surface force को हम बोलते हैं थ्रस्ट। क्लियर है? आगे बढ़ जाएं, क्लियर now. तो थ्रस्ट क्या है? कुछ नहीं है, सिर्फ फोर्स ही है, ऐसा फोर्स है जो लिक्विड लगा रहा है and it is always perpendicular to the surface of body. Clear now? आगे बढ़ जाएं, चलिए भाई, तो प्रेशर की बात करेंगे। बेसिकली प्रेशर वही है, फोर्स पर यूनिट एरिया। हाँ, तो यहां पर समझो, यहां पर लिक्विड प्रेशर की बात करी जा रही है, लेकिन मतलब तो भाई है, मीनिंग तो भाई है pressure. The pressure at a point on surface, the pressure at a point on surface is the thrust acting per unit area around that liquid. आप समझ गए भाई? तो प्रेशर की बात करी जा रही है तो क्या है? Thrust per unit area. मैंने कहा कि लिक्विड जो फोर्स लगा रहा है उस वो कैसा होता है? परपेंडिकुलर टू द सरफेस होता है कि नहीं होता? तो आपने उसको नाम दे दिया थ्रस्ट। तो वैसे आप बोलते हैं फोर्स अपॉन एरिया, इस बार क्या बोलोगे प्रेशर को? Thrust upon area, बस और कोई चीज इसमें अलग नहीं है। इसकी यूनिट की हम बात करें, प्रेशर की यूनिट क्या होती है? प्रेशर की यूनिट होती है न्यूटन पर मीटर स्क्वायर। क्या होती है? न्यूटन पर मीटर स्क्वायर। आगे बढ़ेंगे तो हम प्रेशर की और यूनिट पास्कल वगैरह के बारे में जानेंगे। क्लियर? हम पढ़ेंगे पास्कल्स लॉ को। देखिए गाइस, पास्कल लॉ बेसिकली एक ऐसा लॉ होता है जो हमें बताता है कि लिक्विड के द्वारा जो प्रेशर एक्सर्ट करा जाता है किसी कंटेनर में, किसी पाइपलाइन में, ये हमेशा हर एक पॉइंट पे सेम होता है। हाँ, इन एनी डायरेक्शन, किसी भी डायरेक्शन में, अगर हम ग्रेविटी के इफेक्ट को इग्नोर करते हैं, क्योंकि ग्रेविटी, अगर हम हाइट की बात करेंगे ना, तो हाइट के चेंज होने से प्रेशर भी चेंज होता है, मतलब प्रेशर एट डेप्थ में आपको हाइट कंसीडर करनी होती है। तो जो अगर हम फ्लूइड हमारा रेस्ट में है, तो पास्कल लॉ की अगर हम बात करें तो पास्कल लॉ हमसे ये कहता है, मैं एक बार फिर से रिपीट करूंगा कि किसी भी सिस्टम में जो प्रेशर लगाया जाता है लिक्विड के द्वारा, ये हर एक डायरेक्शन में सेम होता है। हाँ, हमारे दिमाग को भले ही सेम ना लगे, लेकिन ये सेम होता है। और मैं आपको यहां पर कुछ एग्जांपल्स के थ्रू समझाना चाहूंगा। देखो, प्रेशर के बारे में जो पास्कल ने बात कही बहुत छोटी सी लग रही है, लेकिन इस पर बेस्ड बड़े-बड़े एप्लीकेशंस हैं, आपको सबको समझ आ गई, घबराना नहीं है बस। हाँ, देखो, पास्कल ने ना, पास्कल लॉ पर बेस्ड हाइड्रोलिक लिफ्ट है, पास्कल लॉ पर बेस्ड हाइड्रोलिक ब्रेक्स हैं, मतलब कार ब्रेक, बड़ी-बड़ी चीजें हैं ना। हाँ, तो इन पर पास्कल लॉ वहां पर एप्लीकेबल होता है। देखो, आप जरा सोचो ना कि आपने हल्का सा ब्रेक लगाया और कई क्विंटल्स की कार जो बहुत रफ्तार से चल रही है ये अचानक से रुक जाती है। जरा सोचो कितनी बड़ी बात है ना, कितनी बड़ी बात है कि मतलब आपसे मैं कह रहा हूं कि वहां से कार आ रही है और खुद से रोक के दिखाओ, फिर आप कुछ भी करना, लेकिन आप उस कार को नहीं रोक पाओ खुद से, आप, आप नहीं रोक पाओगे उसको, लेकिन आप हल्का सा ब्रेक लगा देते हो और कार रुक जाती है। <laughs> कितनी बड़ी बात है ना। आप जरा सोचिए, जरा सोच के देखो। मैं आपसे कह दूं कि आप ना यहां खड़े हो और आप यहां खड़ा मैंने आपको किया और वहां पर वो कार ऊपर उठ गई। अरे सर क्या बात कर रहे हो, रोज छोटी थोड़ी ना मैं। हाँ, तो आपको ये चीज समझनी है कि भाई पास्कल लॉ को अगर हम पढ़ लेते हैं तो आप ऐसे करतब ऐसे कारनामे भी कर सकते हैं। बोला सर ऐसे कैसे होगा, तो पहले पास्कल लॉ को समझते हैं। तो पास्कल ने कहा कि जितना प्रेशर इस लिक्विड के अंदर इस पॉइंट पे है उतना ही प्रेशर इस लिक्विड के अंदर इस पॉइंट पर भी होगा, इस पॉइंट पर भी होगा। Now sir आ, क्या ये बात सही है? हाँ बिल्कुल सही है। देखो अभी क्या होता है कि पहले मैं आपको समझाता हूं हाइड्रोलिक ब्रेक मतलब डिस्क ब्रेक कैसे काम करते हैं। बेसिकली जैसे हमारी कार में क्या होता है या पल्सर ऐसी बाइक में क्या होता है कि ये एक व्हील होता है, पहिया, पहिया घूम रहा होता है, साथ में एक डिस्क लगी होती है कुछ इस तरीके की, और पहिया और व्हील दोनों जुड़े हुए होते हैं। तो पहिया अगर घूमता है तो साथ में डिस्क भी घूमती है। अगर मैं पहिए को रोक दूं, व्हील को रोक दूं तो डिस्क भी रुक जाएगी। और मैं उल्टा कहूं कि व्हील घूम रहा है साथ में डिस्क भी घूम रही है, डिस्क को रोक दिया, दोनों कनेक्टेड है तो फिर व्हील भी रुक जाएगा। अभी कैसे रोका जाता है, तो ये जो आप डिस्क दिख रहे हैं, तो मतलब अगर मुझे व्हील को रोकना है तो मैं डिस्क को आसानी से रोक सकता हूं। तो अभी होता क्या कि ये जो डिस्क है, इस डिस्क के ऊपर एक कैलिपर लगा होता है, ये देख रहे हो कैलिपर, इस कैलिपर के अंदर ये ब्रेक पैड होते हैं, ये वाली सरफेस ब्रेक पैड, ये वाली सरफेस ब्रेक पैड। तो अभी क्या है, डिस्क को रोकना है तो ब्रेक पैड जाकर के जैसे अपन ब्रेक अप्लाई करते हैं, फ्लूइड आता है पाइप के थ्रू, इस ब्रेक पैड को ऐसे चिपकाता है, इसको ऐसे चिपकाता है और ये जाकर के इससे ऐसे चिपक जाते हैं, कस लेते हैं। और जैसे ही ऐसे कसा तो क्या हो गया कि डिस्क रुकी और डिस्क के रुकने से पूरा व्हील रुक जाता है। तो इस तरीके से आप ये देखते हैं कि लिक्विड जो होता है, फ्लूइड जो होता है, ये कार को रोक देता है, बाइक को रोक देता है, ब्रेक अप्लाई कर देता है। सर इसमें पास्कल लॉ कहां है? पास्कल लॉ देखो यहां है कि पहली चीज लिक्विड ने रोका ना। अब दूसरी चीज समझो इसमें, जैसे कार में क्या होता है, जैसे चार पहिए हैं, चार व्हील है, फोर व्हील ड्राइव की हम बात कर रहे हैं ना। अभी देखना कि ये जो है ना, इसको हम बोलते हैं मास्टर सिलेंडर। क्या बोलते हैं? Master cylinder. हाँ, अब इसके अंदर लगा होता है पिस्टन, इसके अंदर क्या लगा है? पिस्टन। हाँ, और ये आपको लगा है कि मैंने ना ब्रेक पैडल दबाया है, एक्चुअल में आपने ब्रेक पैडल दबाया तो मास्टर सिलेंडर के अंदर क्या दब गया? पिस्टन दब गया। अब ये पिस्टन जब दबा तो आप ये देखेंगे कि जो लिक्विड है, ये लिक्विड जो ब्रेक ऑयल इसको हम बोलते हैं ये, और आगे हम इसको बोलते हैं ब्रेक लाइन। क्या बोलते हैं? Brake line. तो ब्रेक लाइन में भी लिक्विड है, तो आप ये देखेंगे कि यहां पर भी जो है ये, ये लिक्विड जाएगा, यहाँ भी जाएगा, यहाँ भी जाएगा, यहाँ भी जाएगा। तो आपको यह लग सकता है कि सर ये वाले जो व्हील हैं, ये वाले जो व्हील है ना, ये पास में है तो इन पे ज्यादा प्रेशर लग जाएगा, और ये वाले जो है दूर हैं तो इन पे कम प्रेशर लगेगा। नहीं, ये सेम हॉरिजॉन्टल सरफेस पे है ना, मतलब सेम लेवल पे, तो इन चारों व्हील में बराबर बराबर प्रेशर लगेगा, हर एक पॉइंट पे बराबर बराबर प्रेशर होगा, चाहे ये पॉइंट पास में है या ये पॉइंट दूर है। तो ये बात यहाँ पर कही जा रही है। क्लियर? अब तो आप समझ गए कि इस तरह थोड़ा सा ब्रेक हम अप्लाई करते हैं, थोड़ा सा फोर्स, और वहाँ पे जो है ज्यादा फोर्स जो है काम कर जाता है। ठीक, मैं आपको इस लिफ्ट में इस बात को बहुत अच्छी तरीके से समझा देता हूँ। तो आप ये मान के चलो कि जैसे ये एक सिस्टम है, मतलब ये एक, ये क्या है अपने पास, हाइड्रोलिक लिफ्ट है। अब हाइड्रोलिक लिफ्ट में क्या होता है कि मान के चलिए कि आप यहाँ पर देखो, ये पूरे में फ्लूइड भरा हुआ है ना। अभी क्या हो रहा है कि इसका एरिया मैं मान लेता हूँ, आ, इसका एरिया मैं मान लेता हूँ वन मीटर स्क्वायर। ये वाला जो एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन कितना है, वन मीटर स्क्वायर। और इसका एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन आप मान लें कितना, let's say thirty metre square, thirty metre square. काफी ज्यादा मैंने ले लिया लेकिन ठीक है ना। अभी मान के चलो आप यहाँ पर खड़े हो गए और आप यहाँ पर खड़े हो गए, मान के चलो आप हष्ट-पुष्ट हो एकदम तरीके से और आपका वजन है let's say seventy KG, ठीक। तो मैं कह रहा हूँ कि आपका मास है सेवेंटी केजी, कितना, सेवेंटी केजी। अभी आप ये देखो कि मुझे बताना है वेट, तो मास इंटू ग्रेविटी में एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी करूँगा तो कितना हो जाएगा, टोटल वेट जो हो जाएगा W is equal to M G. अब m है, होता है टेन और g होता है, मतलब सॉरी m कितना है सेवेंटी और g मतलब एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी को मैं टेन कंसीडर कर लिया। तो आप यहाँ पर देखोगे जो वेट, वेट मतलब इसका जो फोर्स होगा ये कितना हो जाएगा सेवन हंड्रेड न्यूटन, मतलब जो इस पॉइंट पे जो फोर्स लगेगा that will be seven hundred newton. कितना हो जाएगा सेवन हंड्रेड न्यूटन। Now चलिए अब आप ये देखो कि आपने इस पॉइंट पे फोर्स लगाया सेवन हंड्रेड न्यूटन और यहाँ का जो एरिया है वो है वन मीटर स्क्वायर। तो इस हिसाब से आप ये देखें तो प्रेशर जो बन जाता है that is seven hundred force upon area, seven hundred upon one upon one, तो सेवन हंड्रेड न्यूटन पर मीटर स्क्वायर ये बन जाता है। नाउ अब पास्कल लॉ ये कहता है कि जितना प्रेशर इस जगह पे उतना ही प्रेशर यहाँ भी होगा। तो जो प्रेशर P1 आप यहाँ पर देख रहे हैं, जो प्रेशर यहाँ लगा है P1, वही प्रेशर यहाँ भी लगेगा P2। तो पास्कल लॉ ये कहता है कि P1 और P2 ये दोनों बराबर होंगे, ठीक। बोलो हमें कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन सर आप तो ये बताओ कि आप कम फोर्स लगा के यहाँ जो है कार को कैसे उठा सकते हैं। हाँ तो देखो अभी आप इस चीज को समझे कि देखो होता क्या है, बेसिकली होता क्या है कि फोर्स जो है ये कितना है, P1 की वैल्यू बताओ, P1 की वैल्यू कितनी है सेवन हंड्रेड, कितनी सेवन हंड्रेड। Now P2 की वैल्यू देखो, P2 की वैल्यू क्या है, फोर्स अपॉन एरिया। अब मैंने तो यहाँ पे तो मुझे पता था कि फोर्स जो है इतना लग रहा है, ठीक, तो प्रेशर ज्यादा कैसे बन गया, क्योंकि एरिया बहुत कम था ना, तो मेरा वजन नहीं, बहुत ज्यादा प्रेशर क्रिएट कर दिया। अब पास्कल ने यह कहा कि भाई हर एक पॉइंट पे जो है प्रेशर सेम लगेगा, ठीक है। अब आप इसको P2 की जगह लिखेंगे F2 upon A2। A2 की वैल्यू मुझे पता है कितनी है, 30, कितनी है, 30, 30 मीटर पर मीटर स्क्वायर। तो आप ये देखेंगे F2 यहां पर कितना हो जाएगा, सात इक्कीस, twenty one thousand newton, twenty one thousand newton. तो आप यहां पर देखें कि यदि ये गाड़ी, यदि ये गाड़ी आ, 2000 किलो की भी है, 2000 किलो की भी है, तो आप ये देखेंगे कि ये नीचे कितना फोर्स लगा रही होगी, 20,000 न्यूटन, और नीचे से आ रहा है 21,000 न्यूटन, तो ये कार ऊपर उठ जाएगी। बताओ बात समझ में आई? तो मतलब आप 70 केजी के थे और आपने ये 2000 केजी की कार को भी लिफ्ट से उठा दिया। ये सिस्टम है इसका। आप देखते नहीं हो, थोड़ा सा जो है मोटर चलाई गई तो ट्रॉली जो है, ट्रॉली में जो बजरी वगैरह भरी होती है सैंड, वो पीछे को पलट जाती है। हाँ, बात समझ में आ रही है? तो ये सारी चीजें हैं, ये हाइड्रोलिक इस तरह से लिफ्ट वगैरह काम करती हैं। तो ये पास्कल लॉ पर बेस्ड है, जो कि हमें बताता है कि भाई जो प्रेशर होगा हर एक पॉइंट पे सेम होगा exerted by liquid. Now hydraulic brake तो आपको समझा ही दिया है। Pressure exerted by liquid column, अब हमें समझना है, यहां पर हम हाइट को कंसीडर करेंगे। जैसे आपको कहा जा रहा है कि मान के चलो हमारे पास एक लिक्विड कॉलम है, इंपॉर्टेंट है, बहुत इंपॉर्टेंट है, इसके बिना काम नहीं चलेगा। क्या कहा जा रहा है कि मान के चलो हमारे पास एक लिक्विड कॉलम है, एक सिलेंडर टाइप आप एक कंटेनर समझ सकते हैं, और इस कंटेनर में कोई लिक्विड भरा हुआ है और इस लिक्विड की डेंसिटी है रो, और इसका जो एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन आप यहां पे देख रहे हो ये कितना है, ए, दोनों ही पॉइंट पे सेम है, और इसकी हाइट ऊपर से लेकर नीचे तक कितनी है, एच। तो अभी आपको समझना है कि भाई इसमें या ये कितना प्रेशर जो है एक्सर्ट करेगा, ये कितना प्रेशर इसके अंदर लगेगा, ठीक ना। तो अभी आप ये देखो कि लिक्विड से भरा हुआ है, लिक्विड से क्या है, लिक्विड से भरा हुआ है, तो अभी क्या होगा कि खुद के ही कारण तो प्रेशर ये बनाएगा। तो भाई देखो नीचे की साइड इस पे क्या फोर्स लगेगा, भाई एमजी फोर्स इस पे लगेगा, ठीक। तो प्रेशर जो होगा liquid pressure, that is force upon area. अब फोर्स कितना है, एमजी, समझो। अब मास को हम क्या लिखते हैं, देखो डेंसिटी का फॉर्मूला होता है density is equal to mass upon volume, पूरी वीडियो में काम आएगा ये, याद रखो। तो मास इज इक्वल टू क्या हो गया, डेंसिटी इंटू वॉल्यूम, तो वॉल्यूम इंटू डेंसिटी, तो एम की जगह हमने क्या लिख दिया, वॉल्यूम इंटू डेंसिटी, और जी की जगह पे हमने लिख दिया small g, acceleration due to gravity. Now upon में एरिया, ठीक है, वॉल्यूम को लिखा वी, डेंसिटी को लिखा रो, जी को लिखा जी। तो प्रेशर का फॉर्मूला क्या बना, volume into rho into g upon A. अब वॉल्यूम क्या होता है, वॉल्यूम क्या होता है, वॉल्यूम होता है length into breadth into height.
तो आप लेंथ इंटू ब्रीथ को बोल सकते हो एरिया, और इंटू में हाइट आपने लिख दी। तो आपने वॉल्यूम की जगह क्या लिखा, एरिया इंटू हाइट। रो की जगह पे आपने लिखा रो और जी की जगह पे आपने लिखा जी। क्लियर? बात समझना ध्यान से। अपॉन में क्या है, एरिया, तो आपने इस वाले एरिया से इस वाले एरिया को कैंसिल कर दिया। तो आप यहां पर देख रहे हैं कि प्रेशर का जो फॉर्मूला आ गया that is H rho G. क्या आ गया, एच रो जी। समझे बात को? तो अभी क्या होता है, मान के चलो कि अगर मैं हाइट कंसीडर कर रहा हूं तो आप यहां से देखें अगर, तो इस पॉइंट पर जो प्रेशर होगा ये कुछ और होगा, ठीक है, इस पॉइंट पर प्रेशर कुछ और होगा और इस पॉइंट पे प्रेशर कुछ और होगा। जैसे मान के चलो कि भाई अगर मेरे पास लिक्विड है, क्या है, लिक्विड, ठीक बात समझना, तो लिक्विड का जो प्रेशर है किसी भी कॉलम पे, ध्यान रखो ये किस पर डिपेंड कर रहा है, ये हाइट पे डिपेंड कर रहा है, ये प्रेशर जो है मास पे डिपेंड कर ही नहीं रहा। फाइनली जब फाइनल रिजल्ट आ रहा है, ये बहुत जबरदस्त और बहुत तगड़ी बात है साहब। जैसे मान के चलो मैं आपको बता रहा हूं, ये इसको हम बोलते हैं hydrostatic paradox. Hydrostatic paradox, paradox का मतलब होता है कि जो चीज जैसी नहीं है वैसी लग रही है, समझे। देखो एक्चुअल में क्या है, अगर मैं जनरली, अगर आप थोड़े से पढ़े लिखे अगर अभी नहीं हो, तो मैं अगर आपसे कहता हूं कि ये बताओ जरा कि ये इतना मोटा सा, ये इतना पतला सा, ये इतना चपटा सा, ये इतना टेढ़ा सा, ये इतना मेढ़ा सा, अब आपसे मैं कहता हूं कि ये बताओ अगर मैं यहां पर एक नल खोल दूं, अगर मैं यहां पर एक नल खोल दूं, या आसान कर दें इसको, अगर मैं यहां पर एक नीचे से ऐसे नल खोल दूं, ठीक, तो आप ये बताओ, आप ये बताओ कि किसमें से पानी एकदम बड़ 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 आएगा, कितने किसमें से पानी एकदम स्पीड से आएगा, एकदम प्रेशर से आएगा। तो आपको लग सकता है कि सर पानी जो है ज्यादा इसमें है या इसमें है या इसमें तो कम है। हाँ, तो बच्चों के अलग अलग जवाब हो सकते हैं, लेकिन चीजों को आसान रखेंगे। तो मैं आपको बता देता हूं भाई, देखो सब में पानी बराबर प्रेशर से भरा हुआ है, मतलब बराबर हाइट तक है, हर एक पॉइंट की यहां से लेके हाइट बराबर है, हर एक पॉइंट की यहां से लेके हाइट बराबर है, हर एक पॉइंट की यहां से लेके हाइट बराबर है, हाइट बराबर है, हाइट बराबर है। तो आपको यह समझना है कि भाई जब हाइट बराबर है, जब हाइट बराबर है तो फिर प्रेशर भी कैसा होगा, बराबर। क्योंकि और याद रखना लिक्विड भी सेम होना चाहिए, क्योंकि pressure is equal to H rho G, समझे। तो अगर सेम जो है लिक्विड है तो हाइट अगर सबकी सेम है तो प्रेशर भी सारे के सारे कैसा लगाएंगे, सेम लगाएंगे। ये होता है हाइड्रोस्टैटिक पैराडॉक्स। हाँ, और एक और चीज ये भी है कि अगर मान के चलो कि मेरे पास ये इतना बड़ा, बहुत बड़ा एक कंटेनर हो गया, ठीक है, इतना बड़ा कंटेनर, इसको भी हम हाइड्रोस्टैटिक पैराडॉक्स ही बोलते हैं। अब इसमें भरा हुआ है पानी, अब हमने क्या किया कि यहां से एक नल के थ्रू इसको कनेक्ट कर दिया, ठीक। अब आप ये देखेंगे कि सब में पानी, चाहे ये कितनी भी दूर हो कितनी भी पास हो, सब में पानी जो भरेगा ये बराबर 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 लेवल तक ही भरेगा। समझ गए? तो प्रेशर जो होता है इस पे डिपेंड नहीं करेगा कि कौन कितना मोटा है कौन कितना छोटा है, बस ये इस पे डिपेंड करेगा कि भाई हाइट कितनी है, कितनी हाइट तक ये भरा जा रहा है। क्लियर है? तो ये जो फॉर्मूला है बड़ा ही इंपॉर्टेंट सा फॉर्मूला है, pressure exerted by a liquid column. Clear है ना? तो अभी हम समझेंगे effect of gravity on fluid pressure. Gravity का क्या इफेक्ट होता है फ्लूइड प्रेशर पे, ठीक है ना? तो अभी समझिए जरा ध्यान से देखो। The liquid pressure must be same at all points which are at the same depth, otherwise liquid will not be in equilibrium. देखो क्या कहा जा रहा है कि यदि हम सेम डेप्थ की बात करें तो जो फ्लूइड प्रेशर होगा वो सेम होना चाहिए। नाउ अब इसको समझो, अदरवाइज कुछ ना कुछ डिफरेंस आ ही जाएगा, प्रेशर हाइट के कारण जो डिफरेंस है ना वो आ जाएगा। अब देखो मान के चलो कि हमारे पास ये पूरा का पूरा एक कंटेनर है जिसमें ये आप ब्लू कलर से देख रहा हो ये लिक्विड भरा हुआ है, पानी मान लो, कोई दिक्कत नहीं है ना। अभी देखो तो इसके अंदर ना हमने एक सिलेंडर डाल दिया, ये सिलेंडर की अपर वाली सरफेस है और ये सिलेंडर की लोअर सरफेस है। अभी क्या होता है, आपने इसके अंदर सिलेंडर को डाला, इस सिलेंडर जाकर के पानी के अंदर जाकर के रुक गया, क्या कर गया, रुक गया। समझो बात को। अभी क्या होता है, अगर ये सिलेंडर पानी के अंदर जाकर के रुक जाएगा तो हम ये बोलेंगे कि भाई ये इक्विलिब्रियम में आ गया। किसमें आ गया, इक्विलिब्रियम में, ठीक। इक्विलिब्रियम हम उस स्टेट को बोलते हैं जब किसी बॉडी पर नेट फोर्सेस जीरो हो जाएं, ठीक। ओवरऑल फोर्स उस बॉडी पर आ, सभी कैंसिल वैंसिल हो जाए, कोई फोर्स का कोई इफेक्ट ना बचे अब इसके ऊपर ना। तो अभी देखो इस सिलेंडर की अपर फेस और लोअर फेस की जो हाइट है वो है एच। अब क्या हो रहा है, ऊपर वाली जो सरफेस है उसको पानी नीचे की साइड दबा रहा है और नीचे वाली सरफेस को पानी ऊपर की साइड उठाने की कोशिश कर रहा है। क्लियर है ना? तो हम ये देखते हैं कि इक्विलिब्रियम में net force on liquid cylinder क्या होगा। भाई टोटल ऊपर वाला फोर्स और नीचे वाले फोर्सेस, ऊपर वाले फोर्सेस और नीचे वाले फोर्सेस ये इक्वल एंड ऑपोजिट होंगे, तभी तो हम बोलेंगे कि बॉडी इक्विलिब्रियम में है, तभी तो हम बोल, बोलेंगे बॉडी रुकी हुई है। क्लियर है ना? अभी समझो तो अभी क्या है, तो हमने कहा कि टोटल अपवर्ड फोर्सेस, ऊपर वाले forces should be equal to total downward forces. अब नीचे की साइड कौन कौन सा फोर्स लग रहा है, तो नीचे की साइड इसमें एक एमजी फोर्स भी लग रहा होगा जो कि हमने यहां पर नहीं दिखाया, इसका वेट जो है ये हमें दिखाना पड़ेगा नाउ। तो अभी आप यहां पर देखो, तो आप यहां पर समझेंगे कि टोटल अपवर्ड फोर्स, ऊपर की साइड एक फोर्स लग रहा है जिसको हमने नाम दिया F1, क्या नाम दिया, F1, ठीक। और नीचे की साइड कौन कौन से लग रहे हैं, एक लग रहा है F2 और नीचे की साइड एक लग रहा है इस सिलेंडर का, लिक्विड सिलेंडर का वेट। तो देखो F2 और weight of liquid cylinder, clear है ना। अब आप समझो यहां पे देखो फोर्स को हम क्या लिखते हैं, प्रेशर इनटू एरिया। तो F1 की बात कर रहे हैं तो नीचे का प्रेशर P1 और एरिया, क्योंकि दोनों का एरिया बराबर है तो हमने सिंपल इसको ए लिखा। इसी तरीके से यहाँ पे P2 into A, clear. Weight of liquid, समझना यहाँ पे P1 और P2 क्यों लिखा है, क्योंकि ये वाला पॉइंट जो है ये यहाँ से कम डेप्थ पे, ये वाला पॉइंट ज्यादा डेप्थ पे, तो भाई अलग अलग जो हाइट पे प्रेशर डिफरेंस तो होगा ही होगा। नाउ अभी समझो, तो P1 और P2 हमने इसलिए लिया हुआ है। अब हमें लिखना है वेट ऑफ लिक्विड सिलेंडर। अभी समझो वेट ऑफ लिक्विड सिलेंडर, ये जो ये है ये सिलेंडर, इसके अंदर भी पानी वानी भरा हुआ है, ठीक है। अभी अभी देखो तो अभी यहाँ पर क्या है कि वेट का फॉर्मूला क्या होता है, mg, mg, और मास की जगह क्या लिखना है, वॉल्यूम इनटू डेंसिटी। अभी वॉल्यूम किसका लेना है, क्या पूरे पानी का वॉल्यूम लेना है? नहीं, किसका लेना है, इसका लेना है, इसका वॉल्यूम मतलब वॉल्यूम ऑफ सिलेंडर। तो हमने इसको लिखा है वीसी, क्या लिखा है आप यहां पर देखो वीसी, वीसी। डेंसिटी किसकी, डेंसिटी किसकी, डेंसिटी इस पानी की, मतलब इस लिक्विड की, तो ये density of liquid into G, ये हमने लिखा हुआ है। अब इसके बाद वॉल्यूम को आप फिर से हर बार की तरह एरिया इंटू हाइट मतलब एच लिख सकते हो, हाइट इन दोनों के बीच की, क्लियर है, तो दोनों फेसेस के बीच की। अभी आप क्या करोगे, दोनों साइड से ए कॉमन ले लोगे, ढंग से देख लो इस इक्वेशन को, तो आपने दोनों साइड से ए कॉमन लिया और यहां से इसको काट दिया, तो क्या बच रहा है, P1 is equal to P2 H rho G. अगर आप इस P2 को यहां भेज दो तो ये आ जाएगा P1 minus P2 H rho G, P1 minus P2 H rho G. अब इसको समझो, H क्या है, बेसिकली दोनों फेसेस के बीच की हाइट है, मतलब एक फेस और दूसरे फेस की जो हाइट का जो डिफरेंस है ना, that is H. ये 10 सेंटीमीटर 20 सेंटीमीटर कुछ भी हो सकता है ना। अभी समझो, अब यहां से हम क्या समझ सकते हैं कि यदि दोनों फेसेस सेम हाइट पे हैं तो हाइट का डिफरेंस जीरो हो जाएगा। तो आप ये देखेंगे एच रो जी की जगह ये जीरो, तो यहां पर P1 is equal to P2। तो अगर सिलेंडर ये कुछ इस तरीके से रखा होता सेम हाइट पे, अगर हम ये दोनों पॉइंट्स, पॉइंट्स कंसीडर करते तो ये वाला फेस पे भी प्रेशर P1 होता और ये वाले फेस का प्रेशर का P2 होता, तो दोनों प्रेशर बराबर होते, समझे। तो अगर सेम हाइट की हम बात कर रहे हैं तो pressure will be always same. Now static condition की बात है ये। नाउ आगे हम देखेंगे अपर सरफेस is open. कई बार क्या होता है कि ऐसी कंडीशन बन जाती है, ऐसी कंडीशन कि अपर सरफेस जो है ये पूरी डूबी हुई नहीं है, अपर सरफेस ओपन है और लोअर सरफेस कैसी है, ये डूबी हुई है। तो आप ये देखेंगे कि अपर सरफेस पे टेम्परेचर कितना है, सॉरी प्रेशर कितना है, एटमॉस्फेयर का प्रेशर, एटमॉस्फेयर की जो गैसेस वगैरह है ये प्रेशर लगाती है, उसको हम बोलते हैं एटमॉस्फेरिक प्रेशर। और क्योंकि लोअर सरफेस की हम बात कर रहे हैं तो यहां से जो आप हाइट देख रहे हो ये हाइट को आप कंसीडर करेंगे, क्योंकि जो प्रेशर एट डेप्थ होता है ये लिक्विड के अंदर जो आप हाइट होती है उसको आप कंसीडर करेंगे। तो यहां पर आप देखेंगे P1 minus P2 की जगह आप क्या कंसीडर कर ले, या आपने ये P1 नीचे वाला P2 ऊपर वाला एटमॉस्फेरिक प्रेशर, तो P1 minus P ATM is equal to H rho G, तो P1 is equal to P ATM plus H rho G, इस तरह से आप कैलकुलेशन वगैरह कर सकते हैं। अच्छा एक और चीज, आप समझो यहाँ पे कि यहाँ पर दो चीजें होती हैं, एक होता है एब्सोल्यूट प्रेशर और एक होता है गेज प्रेशर। एब्सोल्यूट प्रेशर और गेज प्रेशर। तो आप इसको समझो, कई बार क्या होता है जब हम प्रेशर मेजरमेंट करते हैं तो एब्सोल्यूट प्रेशर क्या होता है, एक्चुअल प्रेशर। जैसे मान के चलो आपने प्रेशर मेजर किया P1, ये आ रहा है एटमॉस्फेरिक प्रेशर से इतना ज्यादा, तो ज्यादा है कम है मुझे मतलब नहीं है, ओवरऑल कितना है, टोटल कितना है, इसको हम बोलता हूं एब्सोल्यूट प्रेशर। क्या बोलता हूं, एब्सोल्यूट प्रेशर। अब एटमॉस्फेयर से कितना कम है या कितना ज्यादा है इसको मैं बोलता हूं गेज प्रेशर। तो जो कम या ज्यादा है ना उसको बोला जाता है गेज प्रेशर, ठीक है। कुछ लोग गॉज प्रेशर ही बोलते हैं, एक ही बात है, कोई फर्क नहीं है, ठीक है ना। अब समझो क्या कहा मैंने, एक्चुअल प्रेशर को कहा जाता है एटमॉस्फेरिक प्रेशर और एटमॉस्फेयर सॉरी एक्चुअल प्रेशर को एब्सोल्यूट प्रेशर कहा जाता है, ठीक है। और एटमॉस्फेरिक प्रेशर से कितना प्रेशर कम ज्यादा हो रहा है उस कम ज्यादा वाले प्रेशर को कहा जाता है गेज प्रेशर, ठीक है। तो आप इसको इस डायग्राम के थ्रू भी समझ सकते हैं। I hope आपको समझ में आ रहा होगा। हम आगे बढ़ जाएंगे। We note following point. अब ये सारे जो पॉइंट्स है ये मैंने डिस्कस कर लिए हैं कि जैसे pressure does not depend on area of cross section, base area और शेप वगैरह पे डिपेंड नहीं करता, हाइट पे डिपेंड करेगा। Now describe mercury barometer for measuring atmospheric pressure. मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूं, देखो हमारे एटमॉस्फेयर में बहुत सारी गैसेस हैं, हाँ, तो ये गैसेस मिलकर के हम पे प्रेशर बनाती हैं, प्रेशर लगाती हैं, तो इसको ही बोलते हैं हम एटमॉस्फेरिक प्रेशर। अब हमारे एटमॉस्फेयर का जो प्रेशर है वो कितना है, इसको मेजर करने के लिए जो डिवाइस जो बनाया गया इसको हम बोलते हैं बैरोमीटर। क्या बोलते हैं, barometer. Bar is the unit of pressure, bar is the unit of pressure. हम यूनिट्स की भी बात करेंगे अभी, तो bar is the unit of pressure और बार को मेजर करने वाला डिवाइस बैरोमीटर है, है कि नहीं, प्रेशर को मेजर करने वाला डिवाइस बैरोमीटर ना हो। तो ये एटमॉस्फेरिक प्रेशर को बेसिकली मेजर करता है। इसको मेजर करने के लिए क्या होता है कि एक कंटेनर में मरकरी भरी जाती है, ठीक, और एक टेस्ट ट्यूब होती है, या आप सिंपल इसको ट्यूब बोल सकते हैं, एक ट्यूब होती है और इस ट्यूब के अंदर भी मरकरी को भरा गया। ये ट्यूब हम आ, मान सकते हैं कि भाई ये ट्यूब एक मीटर लेंथ वाली है या इससे बड़ी भी हो सकती है, ये डिपेंड करता है कि आप कौन सा लिक्विड ले रहे हैं, लेकिन बेसिकली हमने इसको मरकरी लिया हुआ है। कौन सा लिया है, मरकरी लिया लिया हुआ है यहाँ पे। अब मरकरी क्यों? क्योंकि देखो मरकरी की बहुत सारी प्रॉपर्टीज होती हैं कि ये मरकरी जो है ना हमेशा एक्सपेंड होती है, ऊपर जाती है नीचे आती है, हमेशा एक साथ ऊपर नीचे आती है। ऐसा नहीं होता कि मरकरी ऊपर से नीचे आई, थोड़ी सी मरकरी ग्लास पे चिपकी रह गई, अब मैं समझ में नहीं आ पा रीडिंग ले पा रहे। तो मरकरी का जो एक्सपेंशन होता है या मरकरी का जो मूवमेंट है ये एक साथ होता है हमेशा, हर एक पार्टिकल मरकरी का एक साथ आगे बढ़ता है, ठीक, कोई पार्टिकल कभी किसी बॉडी से चिपका नहीं रहता, एक बात। दूसरी चीज मरकरी जो है ना इजीली वेपराइज भी नहीं होगी, बात समझ रहे हो कि मतलब आप जो है रीडिंग लेना चाह रहे हो या आप देख रहे हो कि मरकरी के वेपर्स, क्योंकि देखो आप देखते हो कि नॉर्मल टेम्परेचर पे भी वाटर इवेपोरेट होता रहता है, लेकिन मरकरी के साथ ऐसी कंडीशंस नहीं है। तो ये मरकरी लेने के फायदे होते हैं। तो अभी क्या होता है कि अगर आप एटमॉस्फेरिक प्रेशर को मेजर करना चाहते हैं तो बेसिकली क्या, क्या चाहिए आपको, मरकरी से भरा हुआ एक कंटेनर, और यहां पर आपको क्या चाहिए कि एक ट्यूब, ग्लास की ट्यूब है जिसके अंदर आपने, इसके अंदर भी आपने मरकरी भर करके रखी हुई है।
ठीक, अभी क्या होता है, मरकरी को आप क्या बोलते हो, एच जी, क्या बोलते हैं, एच जी। अब आपने क्या किया कि इस ट्यूब को थंब से बंद कर लिया, एकदम ऊपर तक आपने इस ट्यूब को भरा, ग्लव्स वगैरह पहन के आपने इसको थंब से बंद किया। अब जिससे क्या होगा कि इसके अंदर एयर नहीं जाएगी अभी। उसके बाद आपने इस ट्यूब को ले जाकर के इसमें, इस मरकरी कंटेनर में इन्वर्ट कर दिया, मतलब पलट दिया। तो आप ये देखेंगे कि क्योंकि भाई देखो सिंपल सी बात है, अगर आप ये जो उल्टा करोगे तो इसमें जो मरकरी होगी ये नीचे की साइड आने लगेगी, सिंपल सी बात है। अब नीचे की साइड आएगी तो ऊपर से मरकरी खाली होने लगेगी, क्या होने लगेगी, खाली होने लगेगी। ठीक, तो यहां पर क्या बन गया, यहां पर बन गया वैक्यूम। क्या बन गया, यहां पर क्रिएट हो गया वैक्यूम। वैक्यूम को आप लो प्रेशर भी बोलते हैं। वैक्यूम को आप क्या बोलते हैं, लो प्रेशर। ठीक ना, अभी समझिए, यहां पर वैक्यूम क्रिएट हो गया, मतलब यहां पर कोई गैस नहीं है, कोई एयर वगैरह कुछ भी नहीं है, क्योंकि मरकरी नीचे को आ गई। अभी क्या होता है कि इसके अंदर प्रेशर हायर और इसके अंदर प्रेशर लोअर। मैं आपको सारी चीज समझाता हूं अभी। इसके अंदर क्या है, प्रेशर लोअर और इसके अंदर प्रेशर हायर। तो भी क्या होता है, हमेशा जो फ्लूइड का जो फ्लो होता है वो हमेशा higher pressure to lower pressure he, higher pressure to lower pressure ही होता है। तो क्या होता है कि ये लोअर प्रेशर यहां पर क्रिएट हो गया और ये हायर प्रेशर, तो ऊपर की साइड एक सक्शन बनेगा, जिसके कारण से जो मरकरी जो नीचे जा रही थी अब इस पे ऊपर की साइड एक फोर्स लगेगा और ये मरकरी अब एक पर्टिकुलर पॉइंट पे जाकर के रुक जाएगी। और हम इस पॉइंट की, इस जगह की, मतलब जिस जगह पे रुक गई है उस जगह की हम रीडिंग ले लेंगे। क्या ले लेंगे, उस जगह की हम रीडिंग ले लेंगे कि भाई कितनी हाइट पे जाकर के ये रुकी है। अच्छा, ये एक तरीका होता है इसको समझने का, और एक तरीका ये और ये भी है कि भाई यहां पर वैक्यूम क्रिएट हो गया तो यहां पर क्या है, यहां पर एटमॉस्फेयर का प्रेशर लग रहा है। अब इस एटमॉस्फेयर का जो प्रेशर है ये इसको और ऊपर, क्योंकि मरकरी नीचे जा रही है तो इसको और ऊपर नहीं उठने देगा, तो ये यहां से प्रेशर लगाएगा तो ये यहां पर जाकर के रुक जाती है। आप दोनों चीजों को मिला जुला करके समझ सकते हैं, समझे। तो आपको ये समझना है कि भाई ये आपको हाइट मिल गई, इस हाइट से हम क्या समझते हैं, तो इस हाइट से हम ये समझते हैं कि जो प्रेशर आप मेजर करेंगे that will be H rho G. तो इस हाइट से आप ये समझते हैं कि भाई यहां पर एटमॉस्फेरिक प्रेशर है और आप ये देखो कितने नीचे तक आ गई, एच हाइट तक नीचे आ गई। तो इस तरह से अब सर इस फॉर्मूले से क्या हमें एटमॉस्फेरिक प्रेशर पता पड़ जाता है? हाँ जी बिल्कुल पता पड़ जाता है। जैसे मैं आपको यहां पर बता दूं कि जनरली अगर हम सी लेवल पे, कहां पे देखेंगे, सी लेवल पे, सी लेवल पे जहां पे जहां पे कोस्टल एरिया है वहां पे क्या है कि जो लेवल है वो हमने स्टैंडर्ड आइडियली जीरो मान के रखा हुआ है, ठीक। उसके बाद हम जैसे आप उत्तराखंड चले जाएंगे तो वो ये जगह धरती पर ऊंचाई वाली जगह है, हाँ, तो यहाँ पर ये चीज थोड़ी सी अलग हो जाती है ना। तो आप यहाँ पर देखेंगे कि जैसे हमने एक्सपेरिमेंट किया और ये ट्यूब में आपने देखा कि मरकरी जो है यहां तक कि आपने हाइट मेजर करी तो सी लेवल पे आप जनरली देखते हैं तो ये जो हाइट जो निकल के आती है that is 76 centimetre. कितनी आती है? 76 सेंटीमीटर। ऐसा यूनिट बोले तो हम इसको बोलते हैं 0.76 मीटर। Now अब क्योंकि हम बात करें डेंसिटी ऑफ मरकरी, तो मरकरी की जो डेंसिटी होती है 13,600 केजी पर मीटर क्यूब, मतलब जो वाटर होता है उससे 13.6 टाइम्स हैवियर, डेंसर, समझे। तो मरकरी की डेंसिटी क्या है? मरकरी की डेंसिटी सबसे ज्यादा होती है लिक्विड में ना, तो तेरह हजार छह सौ kilometre sorry KG per metre cube, और जी की वैल्यू हमने 10 कंसीडर कर ली कैलकुलेशन को थोड़ा सा कन्वीनियंट बनाने के लिए ना। तो आप ये देखेंगे कि यहां पर अगर मुझे प्रेशर कैलकुलेट करना है तो ये प्रेशर कितना हो जाएगा, P is equal to H rho G. H rho G, H कितना है 0.76, रो की वैल्यू हमने ये लिखी, जी की वैल्यू हमने ये लिखी। तो अगर हम इसको कैलकुलेट करते हैं तो यहां पर कितना हो जाएगा, प्रेशर P की वैल्यू आ जाती है 1.01 into ten to the power 5 newton per metre square. अब ये जो वैल्यू आ गई, इस वैल्यू को हम बोलते हैं एटमॉस्फेरिक प्रेशर। क्या बोलते हैं? Atmospheric pressure. तो जनरल एटमॉस्फेरिक प्रेशर इतना होता है। यहां पर समझो this atmospheric pressure at sea level, ये सी लेवल पे है। अब कुछ यूनिट्स की हम बात कर लेते हैं। तो आप ये समझो, मान के चलो, मान के चलो कि मैं यहां पर ना प्रेशर कितना ले लूं, ये हाइट अगर इसकी कम ज्यादा हो जाएगी, अगर हाइट कम ज्यादा हो जाएगी तो आप ये देखेंगे जैसे हाइट कम हो गई, हाइट क्या हो गई, हाइट कम हो गई, तो यहां पर प्रेशर की वैल्यू बदल जाएगी। जैसे 70 सेंटीमीटर हो गई तो प्रेशर कम हो जाएगा। समझ गए बात को ना? तो आप यहां पर कुछ यूनिट्स की बात कर लेते हैं। तो प्रेशर की जो बेसिकली जो जनरली हम जो यूनिट बोलते हैं that is newton per metre square. और प्रेशर की जो ऐसा यूनिट है, ये जब हम फ्लूइड्स पढ़ते हैं तो हम पास्कल भी इसकी एसआई यूनिट को बोलते हैं। देखिए क्या, पास्कल। तो पास्कल और न्यूटन पर मीटर स्क्वायर में क्या डिफरेंस है? कोई डिफरेंस नहीं है। वन न्यूटन पर मीटर स्क्वायर को हम वन पास्कल ही बोलते हैं। तो आपने यहां पर जो देखा अभी कि 1.01 into ten power 5 newton per metre square जो है, ये जो न्यूटन पर मीटर स्क्वायर आप इसकी जगह पास्कल भी यहां पर लिख सकते हैं। तो one ATM is equal to one point zero one three ten to power five pascal. Clear? Normal atmospheric pressure को आप और क्या लिखते हैं कि ये 76 सेंटीमीटर तक जो है ये फॉल करी है ना, तो आप इसको लिखते हैं 76 centimetre of Hg is equal to कितना, 1.01 into ten power 5 newton per metre square. Clear है? अब इसके बाद आपको 1 सेंटीमीटर ऑफ एचजी निकालना है तो डिवाइड कर दो उसका, ठीक। 1 एमएम ऑफ एचजी निकालना है, देखो 1 सेंटीमीटर ऑफ एचजी निकालना है, 76 को सेट भेज दो। बात समझ में आ रही है ना? तो इस तरीके से आप आ, किस, कुछ भी वैल्यू निकाल सकते हो। देखो आगे क्या है, वन टॉर, टॉर्क नहीं टॉर, वन टॉर कितना होता है, तो वन टॉर होता है 1 mm of Hg। मतलब आप यहां पर देखें कि 1 सेंटीमीटर की वैल्यू कितनी हो जाएगी, 76 को उस साइड भेज दो, और एक सेंटीमीटर में 10 mm होते हैं ना, होते हैं 10 mm, तो 10 को भी उस साइड भेज दो। मतलब आप ऐसा देखें कि आप यहां पर कैलकुलेशन करेंगे तो one, 1 ATM is equal to 760 torr होता है, इसको आप ध्यान रख सकते हैं। 1 ATM is equal to 760 torr, simple सी बात है ना। चलो, तो ये कुछ बेसिक यूनिट होते हैं, ये हमें ध्यान रखनी है। अब हम बात करेंगे ओपन ट्यूब मैन-, मैनोमीटर। क्या ओपन ट्यूब मैनोमीटर? सर ये ओपन ट्यूब मैनोमीटर क्या होता है? देखो कुछ नहीं होता। ओपन ट्यूब मैनोमीटर एक ऐसा डिवाइस है जिसका काम होता है कि किसी गैस के प्रेशर को मेजर या कंपेयर करना, या आप मेजर करना बोल सकते हैं। क्या, क्या काम है इसका? ओपन ट्यूब मैनोमीटर काम क्या है? गैस के प्रेशर को मेजर करना। ठीक, it consist of a U tube containing some liquid. देखो जरा ये कैसे मेजर करेगा, बहुत सिंपल सी बात है, ध्यान दीजिएगा। देखो जैसे मान के चलो कि भाई ये हमारे पास एक कंटेनर है और इसमें कुछ गैस भरी हुई है, इसका प्रेशर क्या है, पी, हमें नहीं पता कितना है। अभी क्या होता है भाई, गैस तो एक्सपेंड करने की कोशिश करती है, गैस तो फैलने की कोशिश करती है कि नहीं करती? हाँ सर हाँ, गैस तो फैलने की कोशिश करती है। तो आप ये देखो गैस ये फैलेगी और यहाँ पे इस ट्यूब में लिक्विड भरा होगा, मान के चलो लिक्विड यहाँ पे यहाँ तक भरा था पहले। अब ये गैस ना, ये गैस एक्सपेंड हुई तो गैस ने क्या करा, इस लिक्विड को, इस लिक्विड को प्रेशर लगा के नीचे किया, और इस लिक्विड को जैसे, जैसे मान के चलो कि ये लिक्विड पहले यहां तक होगा, अब ये गैस आई, गैस ने क्या किया, गैस ने अपना अपना प्रेशर लगाया, पहले यहां भरा था, गैस ने क्या किया, गैस ने अपना प्रेशर लगाया और इस लिक्विड को नीचे धक्का दे दिया, तो लिक्विड कहां तक पहुंचा, ये लिक्विड नीचे तक खिसक गया। अब यहां से नीचे शिफ्ट हुआ तो यहां पे ऊपर उठ गया। तो आपने देखा कि भाई लिक्विड इतनी हाइट तक है, कितनी हाइट तक है, इतनी हाइट तक। तो आप भी समझो कि सेम हाइट पर, इक्वल हाइट पे तो प्रेशर सेम होता है ना, इक्वल हाइट पर प्रेशर कैसा होता है, सेम होता है सर, याद रखो इक्वल हाइट पर प्रेशर कैसा होता है, सेम होता है ना। तो जितना प्रेशर इस जगह पे होगा उतना ही प्रेशर इस हाइट पे होगा, चाहे इस जगह, इस ट्यूब में देखो चाहे इस वाले कॉलम में देखो। तो आपको करना है बस ये वाले प्रेशर को अगर आपको मेजर करना है तो आप कैसे करेंगे, ये यहां से आपने हाइट मेजर की, यहां से आपने हाइट मेजर की, उसके बाद आप क्या करें, गैस का pressure will be atmospheric pressure plus H rho g, atmospheric pressure plus H rho g. आपको एटमॉस्फेरिक प्रेशर की वैल्यू पता है one point five, one point zero one three ten to power five newton per metre square, और एच रो जी क्या है, एच आपको पता है कितनी हाइट आप यहां से मेजर कर लेंगे, डेंसिटी ऑफ लिक्विड अगर वाटर होगा तो उतना हो जाएगा, जनरली हम मरकरी लेते हैं तो मरकरी के लिए आपको पता है 13,600 किलो केजी पर मीटर क्यूब, और जी की वैल्यू आप 9.8 या 10 ले सकते हैं। तो यहां से आप इस तरह से गैस का जो प्रेशर है ये मेजर कर सकते हैं। आगे बढ़ जाते हैं थोड़ा सा, नेक्स्ट हमें पढ़ना है that is buoyancy. अब बोयंसी क्या होता है सर, ये इसको आप बियोन्सी नहीं पढ़ोगे, हाँ आपका क्या है, आप फियोन्सी पढ़ लो <laughs> समझे। तो बेसिकली क्या है, इसको आप पढ़ेंगे बोयंसी। हाँ हाँ क्या पढ़ोगे, बोयंसी। नाउ अभी समझिए, तो अभी क्या होता है, बोला सर मैं आपसे ज्यादा इंग्लिश जानता हूं, हाँ जो मर्जी आपकी पढ़ लो, फियोन्सी पढ़ लो, हमें क्या है, समझे। नाउ तो अभी यहाँ पर ना अपन को पढ़ना है फोर्स ऑफ बोयंसी। देखिए देखो क्या होता है, जब हम, आप समझते हो यार, है, जब आप किसी लिक्विड के अंदर, पानी के अंदर किसी फुटबॉल को या किसी सब्सटेंस को डुबाने की कोशिश करते हैं तो पानी उसको ऊपर उठाने की कोशिश करता है, समझे भाई। आपके पेट में जबरदस्ती को चाकू घुसेड़ देगा तो घुसवा लोगे, सही ना। तो इसी तरह से नेचर में ये रूल है कि कोई भी खुद के साथ ना कोई जबरदस्ती जो है वो अलाउ नहीं करता है, समझे ना। तो अभी क्या है कि वाटर जो लिक्विड जो होता है वो भी मना करता है, लिक्विड करता है, लिक्विड भी मना करता है कि भाई जबरदस्ती इंसर्ट करने की जरूरत नहीं है। बात क्लियर हो रही है। तो अभी क्या है कि जैसे ये मेरे पास एक फुटबॉल है, ये अब आपने इसको डुबाया नीचे, तो आप तो ऊपर से फोर्स लगा रहे हो, ठीक, लेकिन क्या हो रहा है, ये लिक्विड भी, ये लिक्विड भी, ये फ्लूइड भी इस पर ऊपर से अपना एक रेजिस्टेंस फोर्स लगाएगा, मना करने वाला फोर्स लगाएगा, ऑपोजिशन फोर्स, और इस फोर्स को आप बोलते हैं फोर्स ऑफ बोयंसी या बोयंट फोर्स। क्या बोलते हैं? बोयंट फोर्स। और इस मना करने की प्रॉपर्टी को, प्रॉपर्टी टू अपोज, हाँ, is called buoyancy. इस प्रॉपर्टी को आप बोलते हैं बोयंसी और इस फोर्स को बोलते हैं बोयंट फोर्स। क्लियर है ना? तो आप क्या समझे कि आप अब आप देखो फुटबॉल को आप ये देखेंगे कि आप अंदर तक लेके चले गए, उसके बाद आप और डुबाने की कोशिश कर रहे हैं जबरदस्ती, हाँ, तो और ज्यादा फोर्स लगेगा। बात क्लियर हो रही है ना? तो ये फोर्स बेसिकली आपको हर जगह लिक्विड में देखने को मिल जाता है ना। आगे बढ़ेंगे, नेक्स्ट में पढ़ना है आर्किमिडीज प्रिंसिपल। देखो बेसिकली गाइस आर्किमिडीज ने क्या कहा कि जब आप किसी बॉडी को लिक्विड में इमर्स कराते हैं, फॉर एग्जांपल जैसे मान के चलो कि मेरे पास ना आ, एक मेरा दोस्त है साठ किलो का, अब मैं उसको ऐसे उठा नहीं पाऊंगा हवा में क्योंकि मुझे पता है वो बहुत भारी है, मैं इतना लोड नहीं सहन कर सकता। लेकिन अगर वही बंदा ना पानी में जो है है और फिर मुझे उसको सपोर्ट करना है तो मैं आराम सपोर्ट कर सकता हूं, तब मुझे वो इतना भारी नहीं लगेगा। कारण उसका यह है कि भाई लिक्विड भी तो एक अपवर्ड फोर्स लगाता है, हाँ, जिसको हम बोलते हैं बोयंट फोर्स, समझे। तो आर्किमिडीज प्रिंसिपल ने हमें यही बताने की कोशिश करी कि जब हम किसी बॉडी को लिक्विड में इमर्स कराते हैं, चाहे पार्शियली मतलब आधा या पूरी तरीके से, तो जो बोयंट फोर्स लगता है मतलब अपथ्रस्ट लगता है, ये कितना होता है। तो आर्किमिडीज ने कहा कि ये जो बोयंट फोर्स लगेगा ना ऊपर की साइड, ये वेट ऑफ फ्लूइड डिस्प्लेस्ड के बराबर लगेगा। फॉर एग्जाम्पल अगर आपने इस वेट को इसके अंदर डिस्पर्स मतलब इमर्स कराया, डुबाया, तो ऑब्वियस सी बात है कि कुछ पानी ऊपर उठेगा या पानी बाहर निकलेगा। अब ये जो पानी बाहर निकला, हमने इसको तौल लिया, हमने देखा कि भाई इसका मास ना टू केजी है, कितना देखा टू केजी, तो भाई वेट कितना होगा, weight will be m into g, तो weight will be m into g, मतलब यहां पर आप ये देखोगे ट्वेंटी इंटू टेन, तो सॉरी टू इंटू टेन, तो आप यहां पर देखेंगे 20 न्यूटन जो होगा that will be weight of liquid displaced. और जितना वेट बाहर निकल आएगा या कहूं कि जितना लिक्विड डिस्प्लेस होगा उसके वेट के बराबर ही लगेगा अपथ्रस्ट या अपवर्ड फोर्स। बात समझ में आई जरा आपको यहां पे नाउ। तो अब हमें इसको प्रूव भी करना होता है, तो हम इसको प्रूव करेंगे क्योंकि बिना सबूत के तो भाई कोई चीज अधूरी है, कानून सबूत मांगता है। तो अभी देखो बेसिकली हमने क्या करा कि हमने यहां पर देखा कि यहां पर मान के चलो हमारे पास ये किसी भी तरह कंटेनर है, कुछ भी है, एक वेट है। नाउ अभी क्या हो रहा है कि नीचे की साइड एक फोर्स लग रहा है F1, नीचे साइड क्या लग रहा है F1 force, और ऊपर की साइड इस पानी का फोर्स लग रहा है F2। बात समझना। अभी देखो क्या हो रहा है कि thrust on upper face of tube, ये इस ट्यूब के अपर फेस पे थ्रस्ट कितना लग रहा है, तो हमने कहा कि भाई F1 is equal to P1 into A, क्या लिखा P1 into A, ठीक है। अब आप ये देखो P1, P1 क्या है, देखो इसके अपर सरफेस की जो डेप्थ है ये कितनी है, X है, और मतलब आप यहां से देखो अपर सरफेस की डेप्थ ऊपर से कितनी है x, और जो बॉटम वाला सरफेस है उसकी डेप्थ कितनी है, यहां से देखो x plus H। तो आप यहां पर देखेंगे कि अपर सरफेस पे जो थ्रस्ट हो गया F1 हो गया वो कितना हो गया x रो जी ए। इसके बाद लोअर सरफेस पे देखो कितना लग रहा है F2, तो F2 कितना होता है P2 into ए। भाई फॉर्मूला तो होता है ना H रो जी होता है, तो इसकी हाइट कितनी है ऊपर से H, आ, मतलब x थी ऊपर वाले की, और नीचे वाले की हाइट कितनी है मतलब डेप्थ ऊपर से लेके यहां तक, तो h की जगह हमने क्या लिख दिया x plus H। तो मतलब इस फॉर्मूले का यूज करके हम ये देखते हैं कि हमें ये बन जाता है, ठीक है। तो P2 की जगह क्या लिख गया h x plus h rho g into और a की जगह लिख गया a। Now अब रिजल्टिंग हमें निकालना है, resulting net upward force, net upward force, बचा को अपवर्ड फोर्स कितना है, तो देखो इसको हमने कैसे निकाला F2 minus F1, कैसे निकाला F, देखो बोयंट फोर्स क्या है अपथ्रस्ट है ना, क्या है बोयंट फोर्स क्या है अपथ्रस्ट है, तो हमें नेट अपथ्रस्ट निकालना है, इसलिए हमने यहां पर अपथ्रस्ट को ही कंसीडर किया हुआ है सिर्फ। तो F2 minus F1। Now तो अगर आप F2 minus F1 करते हैं तो F2 की वैल्यू ये रही माइनस F1 की वैल्यू ये रही, सब्ट्रैक्ट करेंगे तो यहां से ये कैंसिल वैंसल हो जाएगा और नेट अपथ्रस्ट बचेगा वो हो जाएगा इतना एच ए रो जी। अब H into area, H है मीटर, एरिया है मीटर स्क्वायर तो बन गया मीटर क्यूब मतलब वॉल्यूम, ठीक है, रो की जगह रो इंटू जी। अब volume into density, volume into density into g, तो वॉल्यूम इंटू डेंसिटी क्या होता है मास, वॉल्यूम इंटू डेंसिटी क्या होता है मास, और जी क्या होता है जी। अब F is equal to क्या आ गया mg, F is equal to क्या आ गया mg, mg क्या होता है वेट होता है, तो एक्चुअल में ये क्या है वेट ऑफ लिक्विड या वेट ऑफ फ्लूइड डिस्प्लेस, जितना जो फ्लूइड डिस्प्लेस हो जाएगा बाहर निकल आएगा, हाँ आ, उतना ही जो है मैं अपवर्ड फोर्स ऊपर लगेगा, उतनी बॉडी हल्की लगेगी। सिंपल सी बात है, स्विमिंग पूल में अगर वो 60 किलो का बंदा जो है ये कूद गया, हाँ, और उसके कारण से मान के चलो कि 40 किलो 40 केजी जो है पानी ऊपर उठ गया, तो उसका मतलब है जो 400 न्यूटन का जो फोर्स है वो ऊपर की साइड वाटर जो अपवर्ड फोर्स लगा रहा है, और उतनी हमें बॉडी कम हल, या उतनी बॉडी हमें हल्की नजर आएगी। नेक्स्ट हमें पढ़ना है law of flotation. Law of flotation का मतलब है तैरने के नियम। कोई भी बॉडी यदि पानी में लिक्विड में है तो वो कब कब कितना कितना फ्लोट करेगी, कितना कितना तैरेगी, कब पूरी डूब जाएगी, कब आधी डूब जाएगी, कब डूब जाएगी लेकिन और ज्यादा अंदर तक नहीं जा पहुंचेगी, मतलब पूरी तरह से बॉटम सरफेस पर नहीं आएगी। देखो दो चीजें डिपेंड करती हैं, एक होती है डेंसिटी और दूसरी होती है वेट। देखो मैं डेंसिटी के बारे में भी नेक्स्ट स्लाइड में बात करूंगा, पहले हम बात करेंगे वेट के बारे में। देखो उठाने के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है लिक्विड में बोयेंट फोर्स, अपवर्ड फोर्स, और डुबाने के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है अपना खुद का वेट एंड इट्स डेंसिटी। समझो अभी क्या होता है, वेट का मतलब क्या होता है, एम जी डाउनवर्ड फोर्स, तो डुबाने के लिए डाउनवर्ड फोर्स और उठाने के लिए अपवर्ड फोर्स। तो कोई भी बॉडी अगर जो वेट है, अगर वेट बोयेंट फोर्स है, किससे, बोयेंट फोर्स से ज्यादा हो जाता है तो बॉडी डूब जाती है। लेकिन अगर बोयेंट फोर्स, क्या बोयेंट फोर्स ज्यादा है और वेट कम है, बोयेंट फोर्स ऊपर उठाने वाला फोर्स अगर ज्यादा है और वेट कम है तो बॉडी फ्लोट करती है। अब ये डिपेंड करता है कि बोयेंट फोर्स कितना ज्यादा है, अगर बहुत ज्यादा होगा तो बॉडी पूरी तरीके से, बॉडी पूरी तरीके से यहां तक आ जाएगी, यहां तक, ठीक। अगर और ज्यादा होगा तो और ऊपर तक उठ जाएगी। हाँ, तो अगर बोयेंट फोर्स ज्यादा है तो बॉडी फ्लोट करेगी, कितना ज्यादा है उसी के हिसाब से बॉडी ऊपर फ्लोट करेगी ना। अगर बोयेंट फोर्स और वेट ऑफ बॉडी दोनों इक्वल हैं एक दूसरे के, तो क्या होगा, मतलब अपवर्ड फोर्स और वेट दोनों एक दूसरे के इक्वल हैं तो क्या होगा, तो ऐसी कंडीशन में होगा ये कि बॉडी फ्लोट तो करेगी लेकिन पानी की लेयर के नीचे, पानी की लेयर के नीचे फ्लोट करेगी। तो हम इसको बोलते हैं body will float with fully submerged, body fully submerge होगी, पूरी डूब करके फ्लोट करेगी, ये कंप्लीटली सिंक नहीं होगी। अब बात समझना, डेंसिटी बहुत ज्यादा मैटर करती है। देखिए आप जानते हो कि लोहे की एक कील को, लोहे की एक कील को या एक लोहे के हैमर को, हथौड़े को अगर आप पानी में छोड़ देंगे तो हथौड़ा डूब जाएगा, ऑब्वियस सी बात है, पत्थर डूब जाएगा। लेकिन आप देखते हैं कि उसी लोहे की, उसी स्टील की, हाँ, अगर हम शिप बना देते हैं, क्या बनाते हैं, शिप बना देते हैं, तो वो शिप नहीं डूबती है, क्योंकि आप उस शिप, आप उस शिप का वॉल्यूम इतना बढ़ा देते हैं, आप उस शिप का वॉल्यूम इतना बढ़ा देते हैं कि उसकी जो डेंसिटी है that becomes lesser than the density of sea water. बात समझ गए, ध्यान दो जरा। तो इसलिए बॉडी जो है, ये शिप जो है फ्लोट कर जाती है। आइस फ्लोट करती है पानी पे, क्योंकि डेंसिटी जो होती है आइस की वो कम होती है। अगर देखो पानी की डेंसिटी जिस जिस चीज के अंदर आप कूद रहे हो उसकी डेंसिटी अपने से ज्यादा होना चाहिए, तब जाकर के आप आराम से फ्लोट कर सकते हैं, उस पर तैर सकते हैं, समझे। स्विमिंग करना अलग चीज है, हाँ समझो, स्विमिंग में आप एक्सटर्नल इफेक्ट डालते हो उसमें ना। अच्छा एक और चीज, human body is slightly more denser than water. Human body water से ज्यादा डेंसर होती है, तो अगर uh, कोई इंसान उसमें कूद जाए पानी में तो वो डूब जाएगा उसमें। लेकिन आप देखते हैं बाय the time उसकी बॉडी ऊपर फ्लोट करने लगती है। ऐसा क्यों होता है? ऐसा इसलिए होता है कि धीमे धीमे जो uh, अब पानी में जब बॉडी पड़ी होगी तो उसकी बॉडी डिके करने लगेगी धीमे धीमे, जो बैक्टीरिया वगैरह होंगे, हाँ, तो उससे गैसेस निकलेगी। अभी क्या होगा, बॉडी उससे फूल जाएगी, और बॉडी जब फूल जाएगी तो बॉडी का वॉल्यूम बढ़ जाएगा, इससे बॉडी की डेंसिटी कम हो जाएगी और बॉडी फिर वापस से पानी पे आकर के फ्लोट करने लगेगी। A person can swim in water more easily than river. तो पर्सन जो है नमक के पानी, क्योंकि वाटर ऐड करने से या सी वाटर की जो डेंसिटी होती है वो ज्यादा होती है, तो आसानी से कोई भी इंसान आ, सी वाटर में स्विम कर सकता है। आ, देर में डूबेगा सी वाटर में, ठीक है, क्योंकि उसकी डेंसिटी ज्यादा होती है रिवर के वाटर से, समझे समझे ना। <laughs> ना आगे देखते हैं। तो अभी हम बात करेंगे विस्कोसिटी की। तो अभी तक ना हमने पढ़ा था स्टैटिक फ्लूइड के बारे में, अभी हम पढ़ेंगे डायनामिक फ्लूइड के बारे में, मतलब हाइड्रोडायनामिक्स, समझे। तो विस्कोसिटी क्या होता है? विस्कोसिटी बेसिकली देखो क्या होता है कि लिक्विड आपके दो टाइप के हो सकते हैं। एक तो आपका हो सकता है नॉन विस्कस लिक्विड, या हम कहेंगे लोअर विस्कोसिटी वाला लिक्विड, और एक होता है हाई विस्कोसिटी। विस्कोसिटी मतलब आप ऐसा मान के चलो, आसान भाषा में बताऊं ना, गाढ़ापन। कोई भी लिक्विड कितना थिक है, कितना गाढ़ा है, उसको हम बोलते हैं आ, कि भाई लो विस्कस हाई विस्कस। जैसे ज्यादा विस्कस है तो मैं बोलूंगा ज्यादा गाढ़ा है, कम विस्कस है मैं बोलूंगा कम गाढ़ा है। तो बेसिकली हम बोलते हैं गाढ़ा, टाइट, समझे। तो आप ये देखो, हनी विस्कस लिक्विड है, विस्कस फ्लूइड है, जबकि वाटर लो विस्कस या मैं कहूंगा कि भाई नॉन विस्कस फ्लूइड है, समझे ना। वाटर तो वैसे एक आइडियल फ्लूइड हम कंसीडर करते हैं। तो विस्कोसिटी क्या होता है, देखो कोई भी लिक्विड जो बना होता है ना उसमें मल्टीपल लेयर से बना होता है। जैसे कि ये पानी अगर फैल गया या कोई भी चीज फैल गई तो उसके अंदर क्या है, मल्टीपल लेयर्स होती हैं, जैसे एक लेयर, दो लेयर, तीन लेयर, चार लेयर, पांच लेयर, ठीक। अब होता क्या है कि जैसे लिक्विड आगे बढ़ता है ना तो ये लेयर्स के फॉर्म में आगे बढ़ेगा, एक लेयर, फिर दूसरी लेयर, तीसरी लेयर, चौथी लेयर, पांचवी लेयर। तो अभी क्या होता है कि लेयर्स के बीच में ना रिलेटिव मोशन होता है। क्या होता है? Relative motion. तो एक्चुअल में लेयर के बीच में फ्रिक्शन होने से ले, कोई भी लिक्विड मल्टीपल लेयर से मिलकर के बना होता है। जितनी ज्यादा लेयर उतना ज्यादा गाढ़ा मतलब विस्कस लिक्विड होता है। अभी क्या होता है कि जब ये जब लिक्विड फ्लो होता है तो लेयर के बीच में रिलेटिव मोशन होता है, मतलब इस लेयर के बीच में फ्रिक्शन होता है। उस फ्रिक्शन के कारण इस लिक्विड का जो मोशन होता है वो अपोज होता है, और उस लिक्विड के लेयर्स के बीच में जो अपोजिशन, जो फ्रिक्शन फोर्स बन रहा है, जो इस लिक्विड के मोशन को रोक रहा है, that force is called viscous force. उस फोर्स को हम क्या बोलते हैं? Viscous force. और लिक्विड की टेंडेंसी, इस प्रॉपर्टी को हम बोलते हैं विस्कोसिटी। क्या बोलते हैं? विस्कोसिटी। और इस फोर्स को हम बोलते हैं विस्कस फोर्स, ठीक है। अच्छा एक चीज और देखें हम, आप आ, ये चीज समझो कि जो वेलोसिटी ऑफ लिक्विड जो होती है, लिक्विड की वेलोसिटी अपर लेयर पे ज्यादा होती है और लोअर लेयर पे कम। तो अगर हम इस लेयर की बात करें तो कहो ये लेयर रेस्ट में हो या इस लेयर की जो, जो वेलोसिटी है ये बहुत कम हो सकती है। फिर हम जैसे हाइट पे जाएंगे तो उसकी वेलोसिटी कुछ बदल जाएगी। तो dv by dx, change in velocity with change in distance, change in height. तो आप ये देखोगे कि हाइट से हाइट बढ़ने से मतलब ऊपर जाने, जाते जाते जो वेलोसिटी ऑफ लिक्विड है ये बढ़ जाती है। क्लियर है ना? आगे आप देखें कोएफिशिएंट ऑफ विस्कोसिटी क्या होता है, तो आप इसमें समझेंगे जैसे कि कोएफिशिएंट ऑफ विस्कोसिटी किन चीजों पर डिपेंड कर रहा है। तो देखो मैंने क्या कहा कि विस्कस फोर्स दो चीजों पर डिपेंड करेगा। एक तो आपका एरिया, कि लेयर्स का एरिया कितना है। अगर ज्यादा एरिया है तो भाई ऑब्वियस सी बात है कि जो, अ, अपोजिशन फोर्स होगा ज्यादा लगेगा। तो फ्रिक्शन फोर्स जो, सॉरी, अ, जो विस्कस फोर्स होगा ये आपके एरिया पर डिपेंड करेगा, और विस्कस फोर्स डिपेंड करता है वेलोसिटी ग्रेडियंट पे कि एक लेयर से दूसरे लेयर तक पहुंचने में कितनी वेलोसिटी चेंज हो रही है। एक लेयर पी, दूसरी लेयर क्यू, ठीक। इसकी जो ड-, अ, यहां से डिस्टेंस x है और ऊपर वाले की डिस्टेंस x प्लस dx है, तो बीच में इन दोनों के बीच की डिस्टेंस कितनी हो गई dx। Now तो अभी आप देखो कि जो विस्कस फोर्स होता है ये वेलोसिटी ग्रेडियंट पर भी डिपेंड करता है कि चेंज, अगर वेलोसिटी में हाइट के साथ चेंज ज्यादा हो रहा है तो वेलोसिटी ग्रेडियंट की वैल्यू फिर ज्यादा हो जाएगी। नाउ अब आप देखो इन दोनों को हमने कंबाइन कर दिया। इसके बाद आप यहां पर देखेंगे कि इसके बाद यहां पर प्रोपोर्शनलिटी साइन हटा तो यहां पर आ गया ईटा। ईटा किसका है? माइनस का। और इस ईटा को आप क्या बोलते हो? कोएफिशिएंट ऑफ विस्कोसिटी। क्या बोलते हो? Coefficient of viscosity. देखो कहीं पे हमने लिखा होगा ईटा क्या है, where eta is called coefficient of viscosity. और यहाँ पे माइनस साइन क्या बता रहा है? यहाँ पे माइनस साइन बता रहा है कि ये जो नेगेटिव साइन है ये बता रहा है कि जो विस्कस फोर्स है ये ऑपोजिंग नेचर का होता है। यदि एरिया की वैल्यू वन मीटर पर, अ, वन मीटर स्क्वायर हो जाए, इसकी वैल्यू वन मीटर पर, अ, वन मीटर पर सेकंड पर मीटर, मतलब आप ऐसा बोल सकते हैं वन मीटर पर सेकंड स्क्वायर। हाँ नाउ तो आप यहां पर देखें, एक मिनट, वन मीटर पर सेकंड अपॉन मीटर, तो मतलब पर सेकंड ये आ रहा है। तो आप यहां पर देखें कि अगर dv बाय dx की जो, जो वैल्यू है वो वन यूनिट हो जाए और एरिया की वैल्यू वन यूनिट हो जाए तो कोएफिशिएंट ऑफ फ्रिक्शन की जो वैल्यू होती है ये विस्कस फोर्स के बराबर ही होती है। बहुत ज्यादा दिमाग पे लोड नहीं लेना है यहाँ पे। न्यूमेरिकली ये वैल्यू ईटा के बराबर होती है। माइनस साइन का काम सिर्फ और सिर्फ क्या होता है, ये बताना कि ये फोर्स कैसा है, ऑपोजिंग नेचर का होता है। अच्छा आगे बढ़ जाएंगे, स्टोक्स लॉ क्या होता है आप समझते हैं। इसे मान के चलो कि हमने किसी लिक्विड के अंदर, जैसे एक कंटेनर में कोई भी लिक्विड भरा हो सकता है, ठीक है। अभी क्या होता है कि हमने इस कंटेनर के अंदर एक बॉल को ड्रॉप कर दिया, क्या कर दिया, एक बॉल को ड्रॉप कर दिया। अभी क्या होगा, आप ऐसे मान के चल सकते हो, यहाँ पे दिखाया हुआ है देखो, आ, ठीक है, तो ये जो बॉल है ये नीचे की साइड आ रही है, ठीक। चलिए, इसके बाद जब ये बॉल नीचे की साइड आ रही है तो ये लेयर्स को पेनिट्रेट करते हुए आ रही है, लेयर्स के बीच में से ये जा रही है। तो अभी क्या होगा कि ये जो फ्रिक्शन, क्योंकि लेयर के बीच में जा रही है ना, तो फ्रिक्शन फोर्स जो होगा ये क्या करेगा, फ्रिक्शन फोर्स मतलब friction between layer, friction between layer of liquid को ही तो हम बोलते हैं विस्कस फोर्स। तो इसका जो विस्कस फोर्स होगा इस बॉल के मोशन को अपोज करेगा, इस बॉल के मोशन को क्या करेगा, अपोज करेगा, ठीक है। और इसको हम बोलेंगे कि भाई ये कौन सा फोर्स है, विस्कस फोर्स। तो हम इस विस्कस फोर्स को कैलकुलेट कर लेते हैं यूजिंग स्टोक्स लॉ। तो स्टोक ने ये बताया कि जो विस्कस फोर्स ये जो होता है that is six pi eta R V. इसका कोई बड़ा डेरिवेशन वेरिवेशन नहीं है, आपको सिर्फ ये बताना होता है कि जो फोर्स जो होता है ये डिपेंड करता है ईटा पे, मतलब कोएफिशिएंट ऑफ विस्कोसिटी पे, इस बॉल की रेडियस पे, मतलब स्फीयर की, और इसकी वेलोसिटी पे, ठीक है। और उसके बाद सिक्स पाई जो है यहाँ पे कांस्टेंट है। तो आप यहाँ पर समझो क्या समझने को मिल रहा है आपको कि जब कोई भी स्फेरिकल ऑब्जेक्ट किसी लिक्विड में जाता है तो ऑब्वियस सी बात है उस पर विस्कस फोर्स लगेगा जो कि इस बॉल के मोशन को अपोज करेगा, और उस विस्कस फोर्स को हम कैलकुलेट करते हैं यूजिंग स्टोक्स लॉ। और स्टोक्स लॉ के अकॉर्डिंग जो विस्कस फोर्स होता है that will be six pi eta R V, six pi eta R V. कोई डेरिवेशन नहीं आपको इसके लिए समझना है, ठीक है। ये कुछ इसकी नेसेसरी कंडीशन है कि जो लिक्विड है ये आपका मतलब जो फ्लूइड है ये लेमिनार फ्लो होना चाहिए इसका, ये लेमिनार फ्लो वगैरह क्या होता है इन सारी चीजों को हम अभी समझते हैं ना। आगे बढ़ते हैं, टर्मिनल वेलोसिटी की हम बात करेंगे। टर्मिनल, शायद स्लाइड थोड़ी आगे पीछे हो गई लेकिन कोई दिक्कत नहीं आएगी आपको ना। टर्मिनल वेलोसिटी क्या होता है, देखो कभी भी ना, जैसे मान के चलो मैं आपसे एक बात कहता हूं कि आप किसी चीज को, या चलो पानी की हम बात कर लेते हैं। देखो जैसे वाटर ड्रॉपलेट्स जो होती हैं आसमान से, ये पानी की जो बूंद है ये नीचे गिरती है, ये कुछ इस तरीके से नीचे गिरती है। तो आप भी देखो कि भाई वाटर ड्रॉप को इतनी हाइट जो है ट्रेवल करते हुए नीचे आना है, और हर सेकंड अगर इसकी जो वेलोसिटी है ये 10 मीटर पर सेकंड से बढ़ेगी, तो आप जरा सोचो कि आसमान से जमीन तक आते आते इस वाटर ड्रॉपलेट की जो वेलोसिटी है ये इतनी बढ़ चुकी होगी कि सिर पे पड़ेगी तो नीचे से निकल जाएगी। बात समझो, मतलब पेनिट्रेट करके आर पार हो जाएगी, बात समझे। फिर अभी अपन को लगता है ना बोला ओले, हाँ ओले, समझ रहे हो कि जब ओले पड़ते हैं, ओले पड़ते हैं तो वह सोचो कि भाई ओले जब पड़ते हैं तो अगर सच में उनकी वेलोसिटी लगातार बढ़ती रहे, आसमान से जब गिरे तो ये आप मान के चलो जमीन पे गिरेंगे, पैर पे गिरेंगे तो छेद करके आर पार हो जाएंगे, इतने खतरनाक हो सकते थे। लेकिन क्या होता है ना कि नेचर में ना चीजों को कंट्रोल करने का एक रूल होता है। तो यहां पर टर्मिनल वेलोसिटी गेम में आती है। टर्मिनल वेलोसिटी देखो क्या होता है, तो कोई भी बॉडी जो है ना, कोई बॉडी जो ऊपर से गिर रही है, इसकी वेलोसिटी पर्टिकुलर पॉइंट तक ही बढ़ती है।
पर्टिकुलर पॉइंट तक ही बढ़ती है और उसके बाद एक टाइम ऐसा आ जाता है कि इसका जो वेट होता है ना, जिसके कारण जिसकी वेलोसिटी बढ़ रही है, और इस पे लगने वाले जो अपवर्ड फोर्सेस होते हैं ये बैलेंस हो जाते हैं। क्या इसके, इस पर लगने वाले अपवर्ड फोर्सेस, अपवर्ड फोर्सेस जैसे कि पानी की बूंदों पर, अ, एयर का जो ड्रैग वगैरह, फ्रिक्शन फोर्स वगैरह लगता है, वो अपवर्ड फोर्स होता है। हाँ, और इसका जो वेट के कारण जो डाउनवर्ड फोर्स होता है, तो एक पॉइंट ऐसा होता है कि इसका जो वेट और अपवर्ड फोर्सेस बैलेंस हो जाते हैं, तो इसके बाद इसकी जो वेलोसिटी, जैसे मान के चलो 100 मीटर पर सेकंड तक पहुंच चुकी थी, तो इससे और ज्यादा नहीं बढ़ती और उसी वेलोसिटी के साथ जो, जो ड्रॉपलेट है वो जमीन पर आया करती है। तो टर्मिनल वेलोसिटी क्या होती है? बेसिकली वो मैक्सिमम वेलोसिटी है जो बॉडी ने गेन कर ली है और उसके बाद बॉडी इक्विलिब्रियम में ट्रैवल करेगी, समझे? तो आपने क्या बोला कि terminal velocity is the maximum constant velocity acquired by, uh, body while fi-, uh, while falling through the viscous medium is called terminal velocity. तो यहाँ पे विस्कस मीडियम के लिए तो हमने यहाँ पे विस्कस मीडियम लिख दिया, अदरवाइज एयर वगैरह कहीं भी आप इसको, uh, यूज कर सकते हैं। बेसिकली, uh, फ्लूइड जो होता है, एयर भी एक फ्लूइड ही है। नाउ तो अभी आप ये देखो कि ये हमारे पास एक कंटेनर है, उसके अंदर एक बॉल आ रही है, इसके अंदर एक बॉल या स्फेरिकल ऑब्जेक्ट है जो कि ड्रॉप हो रहा है। तो अभी आप ये देखो डाउनवर्ड फोर्सेस कौन से हैं, इसका वेट डाउनवर्ड फोर्स है, और अपवर्ड फोर्सेस कौन से हैं, एक तो अपथ्रस्ट, ठीक, और एक अपथ्रस्ट मतलब बुएंट फोर्स, और एक क्या है, एक है विस्कस फोर्स। क्या है? विस्कस फोर्स, ठीक है। तो जब ये विस्कस फोर्स अपथ्रस्ट मतलब अपवर्ड फोर्स और ये डाउनवर्ड फोर्स का वेट जब ये बैलेंस हो जाएंगे तो फिर क्या हो जाएगा, जो वेलोसिटी इस टाइम पे होगी that velocity is called terminal velocity. Clear है? अब इस टर्मिनल वेलोसिटी के लिए हम डेरिवेशन देख लेते हैं, लेकिन उससे पहले कौन-कौन से फोर्सेस पे लग रहे हैं और कितने कितने, इसको हम समझ लेते हैं। तो भाई वेट का फॉर्मूला होता है, वेट का फॉर्मूला होता है एम जी। अब मास क्या होता है, वॉल्यूम इनटू डेंसिटी होता है। तो वॉल्यूम ऑफ स्फीयर क्या है, four by three pi R cube, और डेंसिटी की जगह रो और जी की जगह पे जी। बताइए क्लियर है? नाउ अब इसके बाद यहां पर क्या है, ये तो हो गया बॉडी का, किसका हो गया, बॉडी का। Now upthrust, upward thrust equal to the weight of liquid displaced. अब क्या होता है कि बॉडी पर भी तो एक अपवर्ड, अ, थ्रस्ट लगेगा जो कि लिक्विड लगाएगा, तो लिक्विड लगाएगा। अब आप जरा सोचो, बड़ी बॉडी होगी, बड़ी बॉडी होगी तो ज्यादा अपथ्रस्ट लगेगा क्योंकि बॉडी का वॉल्यूम ज्यादा है। छोटी बॉडी होगी तो छोटा अपथ्रस्ट लगेगा क्योंकि बॉडी का वॉल्यूम कम है। तो वॉल्यूम तो बॉडी का होता है, वॉल्यूम किसका होता है, वॉल्यूम किसका लिया जाता है, जो बॉडी नीचे जा रही है। तो यहाँ पे वॉल्यूम किसका लिया है, स्फीयर का, four by three pi R cube. अब अपथ्रस्ट कितना लगेगा, कौन सा लिक्विड है, अगर ऑयल होगा तो कुछ और अपथ्रस्ट लगेगा और अगर, अ, वाटर होगा तो कुछ और। तो यहां पर जो सिग्मा है, that is, that sigma is density of liquid, sigma is equal to density of liquid. Now अब इसके बाद एक विस्कस फोर्स भी लग रहा है ना ऊपर, that is 6 pi eta R B. कितना? 6 pi eta R B. Now आगे देखते हैं। अभी समझो कि इक्विलिब्रियम में हमने क्या जाना कि अपवर्ड फोर्सेस और डाउनवर्ड फोर्सेस इक्वल हो जाते हैं। अपवर्ड फोर्सेस कौन से हैं? You and F. तो आप ये देखो ना, upward forces, sorry upward forces ये है four by three pi r cube sigma g six pi eta R B. Now ये है, तो ये हमने लिख दिया। और डाउन, एक मिनट चिंटा आ गया यार, अपने पैर पे क्या आ गया। नाउ अभी देखो डाउनवर्ड फोर्स क्या है, डाउनवर्ड फोर्स क्या है, <laughs> कई बार हो जाता है चीजें पता नहीं क्या जो है नीचे जमीन पे घूम रही होती हैं। तो डाउनवर्ड फोर्स क्या होता है, four by three pi r cube rho g, ये हमने देख लिया है। अब यहां से ना हम क्या करेंगे, ये क्या है वी, मतलब velocity of body, velocity of body, और यही वेलोसिटी क्या है, टर्मिनल वेलोसिटी। Now तो अभी क्या होगा कि यहां से हमने इस वाले टर्म को भेज दिया इस साइड, और सिक्स पाई ईटा आर बी बचेगा, तो यहां से four by three pi r cube g और रो माइनस सिग्मा ये बचेगा, और यहां से पाई से ये सारी चीजें कैंसिल वैंसिल होने के बाद वी की वैल्यू ये आ जाएगी, और यही है टर्मिनल वेलोसिटी, और ये हो गया इसका डेरिवेशन, टर्मिनल वेलोसिटी का डेरिवेशन। मतलब आपको बस एक कंडीशन लगानी है कि टर्मिनल वेलोसिटी पे क्या होता है, बॉडी इक्विलिब्रियम में आ जाती है, नेट फोर्सेस जीरो हो जाते हैं, upward forces downward forces, upward force downward force up. अब आइडियल फ्लूइड में एक बड़ा ही दो टाइप के हमारे पास फ्लो हो जाते हैं, एक होता है स्ट्रीम लाइन फ्लो और एक होता है turbulent flow. Basically streamline flow हम किसको बोलते हैं, एक ऐसा फ्लो जो मैंने सबसे पहले आपको बताया था ना कि एक ऐसा फ्लो, जैसे मान के चलो स्ट्रीम लाइन, स्ट्रीम का मतलब होता है हिंदी में धारा, ठीक। स्ट्रीम लाइन फ्लो आपको देखने को मिलता है, जैसे मान के चलो आपके घर में अगर मोटर लगी होगी पानी की, तो उस लेजम में से, उस पाइप में से जो पानी आता है, आप उस पानी को स्ट्रीम लाइन फ्लो वाटर बोलते हैं, ठीक। लेकिन वो टर्बुलेंट कब हो जाता है, इस चीज को भी हम समझते हैं ना। तो स्ट्रीम लाइन फ्लो में क्या होता है कि जैसे पानी तो पार्टिकल होंगे ही इसके अंदर, फ्लो के अंदर, तो क्या होता है कि स्ट्रीम लाइन फ्लो एक ऐसा फ्लो होता है जिसमें हर पीछे वाले पार्टिकल अपने से पहले जाने वाले पार्टिकल के पाथ को ही फॉलो करता है। जैसे मान के चलो कि अगर ये पार्टिकल नंबर वन पहले यहां से गुजर गया तो ये पार्टिकल नंबर टू जब यहां पर पहुंचेगा तो वन के पाथ को ही फॉलो करेगा। ये पार्टिकल नंबर थ्री जहां से वन और टू पास हुए वही उसी रास्ते को फॉलो करेगा। तो हम ऐसा बोलते हैं कि स्ट्रीम लाइन फ्लो में जो पाथ होता है पार्टिकल्स का, पीछे वाले पार्टिकल का, वो हमेशा आगे वाले पार्टिकल को ही फॉलो करता है। क्लियर है ना? तो इस तरह से एक लाइन बन जाती है अलग अलग पार्टिकल्स के फ्लो की। क्लियर now? और ऐसे फ्लो को हम बोलते हैं streamline flow. Streamline flow की कुछ बातें अभी जस्ट मैंने आपको बताई क्या कि भाई अगर इस जगह पे वेलोसिटी v1 है और इस जगह पे वेलोसिटी v2 है, तो हर पार्टिकल जो यहां से पास होगा इसकी वेलोसिटी v1 होगी, और कोई भी पार्टिकल जो यहां से पास होगा उसकी वेलोसिटी v2 होगी। जरूरी नहीं होता स्ट्रीमलाइन में कि हर जगह पे जो वेलोसिटी है वो सेम हो, है ना, क्योंकि ऐसा है ना कि यहां पर मान के चलो कि एरिया ओपनिंग कम है तो यहां पे वेलोसिटी ज्यादा और यहां पे वेलोसिटी कम। क्लियर है बात इतनी? ये इक्वेशन ऑफ कंटिन्यूटी भी तो कहती है कि A B is equal to constant. मतलब आप ऐसे मान के चलो कि जहां पर आप ये चीज समझते हैं कि जहां पर एरिया ज्यादा होता है वहां पर वेलोसिटी कम होती है, और जहां पर वेलोसिटी ज्यादा होती है वहां पर ऑब्वियस सी बात है कि भाई एरिया कम होगा, समझे ना। तो अभी हमने क्या सीखा कि A B is equal to constant, मतलब यहां पर आप ऐसे देखो A one V one is equal to A two V two होता है, तो इस हिसाब से आप देखते हैं जैसे यहाँ पे एरिया छोटा है तो भाई वेलोसिटी ज्यादा, यहाँ पे एरिया बड़ा तो वेलोसिटी कम। तो जरूरी नहीं होता कि जो वेलोसिटी है वो हर जगह सेम होगी, लेकिन एक चीज जरूरी है कि कभी भी कोई भी पार्टिकल जो इस जगह से पास होगा उस पार्टिकल की, हर उस पार्टिकल की वेलोसिटी यहां से v1 होनी ही पड़ेगी और यहां पर v2 होनी ही पड़ेगी। ये बात आपको समझना है। बात क्लियर हो रही है नाउ? तो ये स्ट्रीमलाइन फ्लो की प्रॉपर्टीज हैं। स्ट्रीमलाइन फ्लो में एक और चीज होती है कि कोई भी पार्टिकल, जैसे मान के चलो ये एक लाइन है, ठीक, ये एक लाइन है, ठीक। अब यहां पर कोई भी पार्टिकल की अगर मुझे वेलोसिटी बतानी है कि इस जगह पे कोई पार्टिकल है और मुझे बताना है कि इस पार्टिकल की वेलोसिटी की डायरेक्शन क्या होगी, ये इस तरह से फ्लो है। अब मुझे इस पर्टिकुलर जगह पे वेलोसिटी की डायरेक्शन बतानी है, इस पर्टिकुलर जगह पे, हाँ, तो पर्टिकुलर प्लेस पर वेलोसिटी की डायरेक्शन बताने के लिए मैं इस जगह पे टेंजेंट ड्रॉ करता हूं। क्या ड्रॉ करता हूं? टेंजेंट। तो टेंजेंशियल डायरेक्शन में होती है वेलोसिटी की डायरेक्शन, ठीक। तो हमेशा याद रखिए दो स्ट्रीम लाइन कभी भी एक दूसरे को इंटरसेक्ट नहीं करती। क्यों नहीं करती सर? क्योंकि अगर वो इंटरसेक्ट करेंगे, मान के चलो इस पॉइंट पे ये ए वाली लाइन के हिसाब से इस पॉइंट पे टेंजेंट ऐसे डलेगा और ये बी वाली स्ट्रीम लाइन के हिसाब से इस पॉइंट पे टेंजेंट ऐसे डलेगा, तो फिर एक पॉइंट पे किसी पार्टिकल की दो वेलोसिटीज नहीं हो सकती। इसलिए स्ट्रीम लाइन जो होता है उसमें कभी भी दो स्ट्रीम लाइन एक दूसरे को इंटरसेक्ट नहीं करते। ये कुछ बेसिक प्रॉपर्टीज होती हैं स्ट्रीम लाइन फ्लो की। नाउ इसके बाद दूसरे टाइप का जो फ्लो होता है, तो आप यहां पर एक चीज समझे ना कि स्ट्रीम लाइन में कभी भी एक लाइन फ्लो लिक्विड की या फ्लूइड की दूसरी वाली लाइन को इंटरसेक्ट नहीं करती है। हाँ, ये चीज आप समझिए। तो एक डिसिप्लिन्ड वे में चलते हैं। कैसे चलते हैं? डिसिप्लिन्ड वे में। हाँ, जबकि दूसरे टाइप का फ्लो होता है जिसको हम बोलते हैं टर्बुलेंट फ्लो। क्या बोलते हैं? Turbulent flow. Turbulent का मतलब होता है हलचल, जिसमें डिस्टर्बेंस बहुत ज्यादा हो। जैसे पानी अगर नॉर्मली एक धारा में बह रहा है तो हमने उसको क्या बोला? स्ट्रीम लाइन फ्लो है। लेकिन जहां से पानी में हलचल हो गई वहां से टर्बुलेंट फ्लो स्टार्ट हो गया। स्टार्ट हो गया टर्बुलेंट। जैसे मान लो झरने का पानी गिरता है तो झरने का जो पानी होता है वो कैसा होता है? टर्बुलेंट होती है, उसमें टर्बुलेंस होती है, मतलब टर्बुलेंट हलचल होती है, तो हम उसको क्या बोलते हैं? Turbulent flow. उसमें कोई मैनर नहीं होता, कोई कोई पार्टिकल किसी भी डायरेक्शन में रैंडम मोशन कर सकता है। हाँ, जहां मान के चलो भाई एक नदी का पानी जा रहा है एक बिल्कुल डिसिप्लिन्ड वे में, तो उसको हम बोलते हैं लेमिनार फ्लो। क्या बोलते हैं? Laminar flow. देखो जब भी हम ये देखें कि जब भी पानी का फ्लो कुछ इस तरीके से होता है कि एक लेयर के ऊपर दूसरी लेयर, दूसरी के ऊपर तीसरी लेयर, मतलब डिसिप्लिन्ड वे में, कैसे डिसिप्लिन्ड वे में जब फ्लो होता है तो हम इसको बोलते हैं laminar flow. Sir streamline of flow और लेमिनार फ्लो एक ही है ना? हाँ बिल्कुल एक ही है, लेकिन स्ट्रीमलाइन फ्लो में हम ऐसा बोल देते हैं कि लाइंस के फॉर्म में जा रहा है और लेमिनार में हम एक लेयर के फॉर्म में कंसीडर कर सकते हैं, बाकी इसमें कोई जो है कोई चीज अलग नहीं है। बात समझ में आ रही है नाउ? तो एक लेमिनार फ्लो और एक टर्बुलेंट फ्लो। लेमिनार और स्ट्रीमलाइन में किसी तरह की हलचल नहीं होती है, डिसिप्लिन्ड फॉर्म में आगे बढ़ते हैं। टर्बुलेंट फ्लो में हलचल होती है, डिस्टर्बेंस होते हैं, पानी का कोई भी रैंडम मोशन किसी भी डायरेक्शन में हो सकता है। हाँ नाउ अभी समझो, अभी क्या होता है कि वेलोसिटी प्रोफाइल बनाई जाती है। क्या बनाई जाती है? Velocity profile. तो अब देखना जरा, जैसे मान के चलो कि हमारे पास ये एक पाइप है। अब अगर लिक्विड हमारा नॉन विस्कस है, कैसा है? नॉन विस्कस, मतलब एक आइडियल फ्लूइड आप मान सकते हो, कैसा? आइडियल फ्लूइड। लिक्विड कैसा है? नॉन विस्कस, तो इसकी लेयर के बीच में कोई फ्रिक्शन होगा ही नहीं। अब लेयर के बीच में कोई फ्रिक्शन नहीं होगा तो आप क्या देखते हैं, इसे मान के चलो कि जो लिक्विड है ये एक पाइप में फ्लो रहा है। किसमें फ्लो रहा है? एक पाइप में फ्लो रहा है। तो एक्चुअल में क्या होता है कि अगर नॉन विस्कस फ्लूइड है तो हर लेयर की जो, हर लेयर या हर स्ट्रीम लाइन की जो वेलोसिटी होगी वो सेम होगी। कैसी होगी? सेम होगी, सेम होगी। ठीक। तो पार्टिकल जो यहां पर हैं, एक्सिस पर हैं, वो भी सेम वेलोसिटी से आगे बढ़ेंगे और जो ऊपर है वो भी सेम वेलोसिटी से आगे बढ़ेंगे। तो यहां पर जो वेलोसिटी प्रोफाइल हम इसको बोलते हैं, तो वेलोसिटी प्रोफाइल जो होती है ये बनती है प्लेन। कैसी बनती है? प्लेन। एक मिनट, तो वेलोसिटी प्रोफाइल बनती है प्लेन, ठीक है। तो वेलोसिटी प्रोफाइल कैसी है? प्लेन, क्योंकि हर एक पार्टिकल की वेलोसिटी सेम है तो हर एक पार्टिकल एक ही रेट से बढ़ रहा होगा। जबकि अब देखो अगर फ्लूइड हमारा विस्कस, कैसा है? विस्कस, तो अभी क्या होता है कि पाइप में हमेशा याद रखो कि कोई पार्टिकल या कोई लिक्विड अगर फ्लो हो रहा है तो पाइप में सेंटर पे, मतलब आप ऐसे बोले एक्सिस पे, कहां पे? एक्सिस पे जो लेयर है या एक्सिस पे जो स्ट्रीम लाइन है, एक्सिस पर पाइप की जो एक्सिस है वहां से जो पार्टिकल जो आ रहे होते हैं उसकी वेलोसिटी सबसे ज्यादा होती है। फिर जैसे जैसे हम एक्सिस से दूर जाते हैं, चाहे ऊपर या नीचे, ये वेलोसिटी कम हो जाती है, कम होती जाती है, कम होती जाती है, और ऐसा ही होता है नीचे की साइड, ऐसा ही कहां होता है? नीचे की साइड। तो हमें जो प्रोफाइल जो देखने को मिलती है, that profile is parabolic, that profile is पैराबोलिक प्रोफाइल हमें देखने को मिलती है। तो ये होता है लिक्विड प्रोफाइल, ये हमें बताता है, लिक्विड प्रोफाइल हमें बताती है किस तरह से जो वेलोसिटी है पार्टिकल्स की वो चेंज होती है with respect to distance from the axis. Clear है नाउ? तो I hope आपको ये समझ में आया होगा। नेक्स्ट जो है हमारे पास that is critical velocity. अभी देखो क्रिटिकल वेलोसिटी ये क्या होता है, देखो क्या होता है, जब भी आ, मान के चलो कि किसी रिवर में या किसी पाइप में पानी फ्लो हो रहा है, अभी पानी की जो वेलोसिटी है वो कम है, तो जो फ्लो होगा वो डिसिप्लिन्ड वे में होगा, तो हम उसको बोलेंगे लेमिनार फ्लो या स्टेडी फ्लो। इसके बाद क्या होगा कि एक पर्टिकुलर वेलोसिटी तक तो जो फ्लो होता है ना वो लेमिनार होता है, एक कंट्रोल्ड वे में। उसके बाद पानी में हलचल होने होने लगती है। अब देखो जब पानी की स्पीड या वेलोसिटी बढ़ती है तो स्पीड वेलोसिटी बढ़ने से ही तो पानी में हलचल होती है, और हलचल होती है तभी हम उस फ्लो को बोलते हैं टर्बुलेंट फ्लो। तो पर्टिकल पर्टिकुलर वेलोसिटी तक जो फ्लो होता है ये लेमिनार होता है, उसके बाद उसके बाद ये फ्लो टर्बुलेंट में कन्वर्ट हो जाता है। फॉर एग्जांपल 90 मीटर पर सेकंड तक ये जो फ्लो था ये लेमिनार था। इसके बाद जैसे ही फ्लो 91 हुआ, 91 मीटर पर सेकंड, इसमें टर्बुलेंस आ गई जो है फ्लूइड में, तो ये बन गया टर्बुलेंट फ्लो। क्लियर है? तो 90 मीटर पर सेकंड के बाद फ्लो बन जाता है टर्बुलेंट। तो आप इसको कहेंगे जो 90 मीटर पर सेकंड है ये क्रिटिकल वेलोसिटी है, मतलब वो वेलोसिटी, वो मैक्सिमम वेलोसिटी जब तक फ्लो कैसा रहता है, लेमिनार रहता है, तो हम उसको बोलते हैं क्रिटिकल वेलोसिटी, और उसके जस्ट बाद फ्लो टर्बुलेंट में कन्वर्ट हो जाता है। क्लियर है? तो ये जो क्रिटिकल वेलोसिटी है दो तीन फैक्टर पर डिपेंड करते हैं कि भाई जो ट्यूब है उसका डायमीटर क्या है, लिक्विड की डेंसिटी क्या है और कोएफिशिएंट ऑफ विस्कोसिटी कितना है। क्लियर? अब यही जो वेलोसिटी है या ये जो फ्लो का टाइप बताने के लिए एक पैरामीटर यूज होता है जिसको हम बोलते हैं Reynold number. Basically Reynolds number क्या है, एक ऐसा एक पैरामीटर है, एक ऐसा नंबर है, एक ऐसी वैल्यू है जो हमें बताती है कि भाई फ्लो कैसा है। फॉर एग्जाम्पल अगर आपको कहीं लिखा मिल जाए कि रेनॉल्ड नंबर की वैल्यू जीरो से लेकर के 2000 तक अगर है तो जो फ्लो है ये स्ट्रीमलाइंड फ्लो है या लेमिनार फ्लो है। अगर रेनॉल्ड नंबर की वैल्यू 3000 से ज्यादा है तो इस फ्लो को हम टर्बुलेंट फ्लो बोलते हैं, और अगर रेनॉल्ड नंबर की वैल्यू 2000 से लेकर 3000 के बीच में है तो हम इसको क्रिटिकल वेलोसिटी या क्रिटिकल फ्लो बोलते हैं। क्या बोलते हैं? क्रिटिकल फ्लो, या फिर इस समय जो लिक्विड है ये अनस्टेबल है, कुछ भी हो सकता है, whether it can remain laminar और it can convert into turbulent flow. Clear now? अभी रेनॉल्ड नंबर जो होता है ये किन चीजों पर डिपेंड कर रहा है, एक तो डिपेंड कर रहा है आपकी डेंसिटी पे, वेलोसिटी ऑफ लिक्विड पे, डायमीटर पे और कोएफिशिएंट ऑफ विस्कोसिटी पे। कोएफिशिएंट ऑफ विस्कोसिटी जितना ज्यादा होगा रेनॉल्ड नंबर की वैल्यू उतनी कम होगी। ठीक, तो डायरेक्ट फॉर्मूला याद रखो, इसमें कोई बहुत बड़ी वाली बात नहीं है। नेक्स्ट हम आ जाते हैं इक्वेशन ऑफ कंटिन्यूटी पे। देखिए इक्वेशन ऑफ कंटिन्यूटी बेसिकली हम इसको बोलते हैं कि principle of continuity, equation of continuity. देखो कॉन्सेप्ट बहुत सिंपल है कि कंटिन्यूटी का मतलब क्या है, लगातार सारी चीजें चलती रहनी चाहिए। हाँ नाउ तो इक्वेशन ऑफ कंटिन्यूटी ये कहती है कि भाई कोई सा भी पाइप हो, किसी भी तरह का जो है पाइप हो, मतलब जिसमें एंट्री और एग्जिट हो, आप ये मान के चलो कि एक एक साइड से बड़ा है दूसरी साइड छोटा है, कोई फर्क नहीं पड़ता। एक सेकंड में जितना मास यहां से घुसेगा फ्लूइड का उतना ही मास वापस निकल आएगा। मतलब mass per unit time entering is equal to mass per unit time exiting. जितना जाएगा उतना ही उतने समय में वापस आ जाएगा। जैसे मान के चलो कि भाई अगर इसमें एक सेकंड में पांच केजी मास यहां से एंटर करता है तो भाई एक सेकंड में पांच केजी मास यहां से बाहर निकलना पड़ेगा। इसको हम बोलते हैं equation of principle of continuity, हम इसको बोलते हैं। ठीक है, अब ये सारी चीजें कैसे हो सकती हैं सर? यहां पे तो स्पेस ज्यादा है तो एक सेकंड में पांच केजी घुस गया, लेकिन यहां पे तो स्पीड कम है, मतलब एरिया कम है, तो एक सेकंड में पांच केजी कैसे बाहर निकल पाएगा? तो नेचर क्या कहती है? नेचर ये कहती है कि भाई करना ही पड़ेगा, जितना मास एक सेकंड में घुसा उसको बाहर निकलना पड़ेगा। तो भाई एरिया भले ही कम है लेकिन वेलोसिटी यहां पे, एरिया भले ही कम है लेकिन वेलोसिटी यहां पे पार्टिकल की या फ्लूइड की बढ़ जाती है। तो अगर एरिया कम है तो वेलोसिटी को बढ़ा करके ये कंपेंसेशन कर देते हैं, भरपाई कर देती हैं। तो अगर आप यहां पे देखेंगे कि एरिया, तो आप ये देखेंगे कि एरिया और वेलोसिटी क्या है, एरिया और वेलोसिटी एक दूसरे के इनवर्सली प्रोपोर्शनल है। क्या है? एरिया और वेलोसिटी एक दूसरे के इनवर्सली प्रोपोर्शनल। यहां पे एरिया ज्यादा है तो वेलोसिटी फ्लूइड की जो होगी वो कम होगी। ठीक, तो इक्वेशन ऑफ कंटिन्यूटी में हमें यह प्रूव करना होता है कि एरिया इंटू वेलोसिटी जो होता है, क्या एरिया इंटू वेलोसिटी जो होता है, यहां पर area into velocity will be, यहां पर एरिया इंटू वेलोसिटी, ये क्या होगा, इन दोनों का प्रोडक्ट क्या होगा, हमेशा बराबर होगा। समझ में आ गई बात? क्योंकि एरिया ज्यादा वेलोसिटी कम, एरिया कम वेलोसिटी ज्यादा, तो इन दोनों का जो प्रोडक्ट होगा ये एक दूसरे की भरपाई करने के लिए एक दूसरे को कम कर, कम या ज्यादा कर सकता है। जहां पे एरिया कम वहां पे कंपेंसेट करने के लिए इन दोनों के प्रोडक्ट को कांस्टेंट रखने के लिए वेलोसिटी अपने आप नेचर इसकी बढ़ा देती है। बात समझ में आ गई? यहां पे एरिया ज्यादा है तो दोनों का प्रोडक्ट सेम रहे, इसके लिए वेलोसिटी को नेचर कम कर देती है। क्लियर है? तो बेसिकली आप ये कह सकते हैं कि ये जो प्रिंसिपल ऑफ कंटिन्यूटी, इसमें कंजर्वेशन ऑफ मास का प्रिंसिपल फॉलो होता है। हाँ, तो इक्वेशन ऑफ कंटिन्यूटी क्या है? इक्वेशन ऑफ कंटिन्यूटी यह है कि A1 V1 is equal to A2 V2, A into V का जो प्रोडक्ट है ये कैसा है? कांस्टेंट है। कैसा है? कांस्टेंट है। This is equation of continuity. अब हम इसको प्रूव कर देंगे, बिना सबूत के आप मानोगे नहीं। कानून क्या मांगता है? सबूत मांगता है। ठीक है ना? तो अब यहां पर हम कुछ चीजें देख लेते हैं और कुछ चीजों में से मैं आपको बता दूं कि यहां से कोई पार्टिकल घुसा वेलोसिटी v1 से, अब कुछ पर्टिकुलर टाइम तक इसकी वेलोसिटी v1 रही, उसके बाद वेलोसिटी बदलेगी तो हमने कहा v1 del t time के लिए रही। इसके बाद v2 particular time के लिए रही तो हमने लिखा v2 into into लगाया, बेसिकली बताया कि डेल टी टाइम के लिए। क्लियर now? अब ये हमें प्रूफ करना है, इसको प्रूफ करना है। प्रूफ तो प्रूफ के लिए आप ये देख लो भाई, ये इस तरह से है। नाउ तो एज मास इज इक्वल, देखो आप जानते हो मास का फॉर्मूला क्या होता है, वॉल्यूम इनटू डेंसिटी। तो आप वॉल्यूम को क्या लिखते हो, area into length, area into height, area into breadth, मतलब एरिया के साथ तीसरी साइड का इंटू कर दो। तो वॉल्यूम को लिख दिया, डेंसिटी को लिख दिया rho. Now mass flow rate, rate का मतलब क्या होता है, रेट का मतलब होता है टाइम का डिवाइड। तो आपने यहां पर टाइम का डिवाइड किया, टाइम का डिवाइड किया और टाइम का इनटू किया। भाई देखो सिंपल सी बात है कि आप टाइम का डिवाइड या किसी भी जगह डिवाइड अपने मन से तो नहीं कर सकते, तो आपने क्या किया कि यहां पर टाइम का डिवाइड किया और टाइम का इनटू किया। तो इसके बाद आपको जो मिला टाइम का डिवाइड हो गया, तो ये जो वैल्यू हमें मिली that is called mass flow rate या मास पर यूनिट टाइम। तो यहां पर ये जो हमें मिला M one is equal to, देखो A one into length upon del T, क्या है, लेंथ अपॉन टाइम। तो लेंथ अपॉन टाइम क्या होता है, लेंथ अपॉन टाइम होती है वेलोसिटी। देखो जनरल फॉर्मूला मास का है area into length into rho. अब डेंसिटी यहां से जो लिक्विड घुस रहा है और यहां से जो बाहर निकल रहा है, डेंसिटी तो भाई सेम होगी क्योंकि फ्लूइड कैसा है, इनकम्प्रेसिबल है, ठीक। तो रो को तो रो रखेंगे, लेकिन यहां पर एरिया कुछ और है, यहां पर एरिया कुछ और है, यहां पर लेंथ कुछ और है, यहां पर लेंथ कुछ और हो सकती है, ठीक है ना। तो आपने इसको क्या लिख दिया, A one V one, length upon time क्या होता है, V one velocity, A one V one rho into del T. Del T कहां से आया, डेल टी का डिवाइड किया इंटू किया, तब जाकर के चीजें बन पाई, क्लियर है ना। तो एम वन का फॉर्मूला क्या आ गया, A one V one rho del T, A one V one rho del T, A one V one rho del T. Now इसके बाद इसी तरीके से हमने निकाला कि mass flow rate at this end, तो हमने इसको बोला एम टू, तो एम टू भी क्या निकल के आ गया, A two V two rho del T. Now conservation of mass ये कहता है जितना मास पर यूनिट टाइम यहां से निकला था एम वन, उतना ही जो है वापस जाएगा। तो आप ये देखेंगे कि एम वन की वैल्यू ये रही, एम टू की वैल्यू ये रही, रो डेल टी से ये रो डेल टी कैंसिल हो गया, A one V one is equal to A two V two आ गया। तो ए इंटू we का जो प्रोडक्ट है ये हम कांस्टेंट प्रूव इसको कर सकते हैं, आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। चलिए तो अभी हम आ जाते हैं इस चैप्टर के सबसे और अच्छे इंपॉर्टेंट टॉपिक की ओर, जिसका नाम है बर्नौलीज थ्योरम या बर्नौलीज प्रिंसिपल। देखो बर्नौली प्रिंसिपल में हम ये different area of cross section पे बात करेंगे, लेकिन उससे पहले इसको जो एक्सपेरिमेंट जो, जो डेली लाइफ एप्लीकेशंस है वो हम जान, जान, जान लेते हैं पहले। देखो जरा, तो बर्नौली ने एक बात कही थी कि प्रेशर और वेलोसिटी यूनिवर्सली प्रोपोर्शनल होते हैं। इस डेरिवेशन को भी करेंगे जो आपके एग्जाम में थ्योरी मतलब जो डेरिवेशन न्यूमेरिकल पर्पस के लिए जरूरी है। तो देखो प्रेशर और वेलोसिटी ये एक दूसरे के इनवर्सली प्रोपोर्शनल है, ये बात कही थी वेलोसिटी ने। अब आप ये समझिए कि भाई देखो वेलोसिटी कम अगर होगी तो वहां पे प्रेशर ज्यादा होगा, और अगर कहीं पे वेलोसिटी ज्यादा है तो वहां पे प्रेशर कम होगा। और आप जानते हैं कि मैटर का फ्लो कहां से कहां होता है, from higher pressure to lower pressure, from higher pressure to lower pressure matter का फ्लो होता है, फोर्स लगेगा, ठीक है। तो आप इस चीज को ध्यान में रखिए, जहां पे वेलोसिटी ज्यादा वहां प्रेशर हो जाएगा कम। अब इसको समझने के लिए हम एक एक्सपेरिमेंट देखते हैं। ऑल्दो आपने एक्सपेरिमेंट देखा होगा, लेकिन मैं आपको इसको करके दिखा देता हूं एक बार। ना सुनो, देखो क्या होता है, जैसे मान के चलो मैं इस पेपर को आ, नीचे से हवा लगा, हवा मारूंगा इसमें, तो आप ये बताओ ये पेपर कहां जाना चाहिए? बोला सर ऊपर ही जाना चाहिए, क्योंकि आप इसमें नीचे से एयर ब्लो करा रहे हो।
जा रहा है ऊपर। नाउ अभी आप ये देखो, अब मैं क्या करूंगा कि ऊपर से हवा मारूंगा, ऊपर से नीचे की ओर, मतलब आप ये देखो कि जो ये पेपर है ये मेरे लोअर लिप से नीचे होगा। तो आप ये देख रहे हो ये पेपर कहां उठ रहा है, ऊपर की साइड। ये हवा इसको दबाने की बजाय, नीचे दबाने की बजाय उल्टा ऊपर उठा रही है। ऐसा क्यों हो रहा है सर, आप इसका रीजन बता सकते हैं ऐसा क्यों हो रहा है? तो समझो ये पेपर है, इसके जब नीचे से हवा मार रहा हूं मैं तो ऊपर के साथ उठ रहा है, ये ऑब्वियस सी बात है। लेकिन लेकिन ऊपर से हवा मार रहा हूं तो क्या हो रहा है कि एटमो नीचे क्या एटमोस्फेयर की सिंपल एयर, ठीक है, तो इसकी वेलोसिटी कम है, लेकिन ऊपर वाली एयर की वेलोसिटी यहां पे ज्यादा है। तो एक्चुअल में ऊपर वेलोसिटी ज्यादा होने से ऊपर वाला जो एरिया है वो लो प्रेशर वाला हो गया और नीचे वाला हायर प्रेशर वाला। तो आप ये देखेंगे कि इस पेपर पर ऊपर नीचे से, मतलब higher pressure to lower pressure एक फोर्स लगेगा और ये पेपर ऊपर जाने की कोशिश करेगा। क्लियर है? तो यहां इसको हम बोलते हैं लिफ्ट। क्या हम इसको बोलते हैं? इसको हम बोलते हैं लिफ्ट। अब आप लिफ्ट का एक और एग्जांपल देखते हैं जिसको हम बोलते हैं डायनामिक लिफ्ट, या फिर जैसे ये एरोप्लेन, ये क्या होता है, एरोप्लेन वगैरह को लिफ्ट देने की के लिए जरूरी होता है। देखो आपने देखा होगा कि एरोप्लेन के जो विंग्स होते हैं ये कुछ, ये फ्लैट नहीं होते एकदम, ये कुछ इस तरह से उनमें कर्व होता है। कैसा होता है? कुछ इस तरीके से कर्व होता है। आप देखते हैं कि इनमें कुछ इस तरीके से कर्व होता है, ऐसा होता है। एरोप्लेन के विंग्स ऐसे होते हैं। तो अभी देखो क्या होता है, अभी यहां पर क्या होता है कि इस तरह के विंग एरोप्लेन को लिफ्ट देने के लिए जरूरी होते हैं। तो अब एरोप्लेन को लिफ्ट कैसे दी जाएगी, देखो अभी क्या होता है कि एयर मान के चलिए यहां से आ रही है। अब क्या होता है कि यहां से जो एयर आई, ये एयर, ये एटमॉस्फेयर की नॉर्मल एयर है। अब यहां से एयर आई, अब एयर दो पार्ट में डिवाइड हो गई, नीचे और ऊपर। नीचे वाला पार्ट, ये ऊपर वाला पार्ट। अभी नीचे वाले पार्ट से यहां से एयर आएगी और यहां से एयर आएगी। अब नीचे तो एरिया कम है, नीचे तो फ्लैट है, तो नीचे तो एयर जो है ये जल्दी, नीचे तो एयर ये यहां पर पहुंच जाएगी, जल्दी यहां पहुंच जाएगी। लेकिन क्या हो रहा है, ऊपर का एरिया ज्यादा है, तो ऊपर अब एयर देर में पहुंचेगी यहां तक, लेकिन दोनों ही एयर को बराबर टाइम पे यहां पे पहुंचना है। तो इसलिए नेचर क्या करती है, ऊपर वाली एयर की वेलोसिटी बढ़ा देती है, क्योंकि इसको ज्यादा डिस्टेंस कवर करनी है, कर्व है ना, तो ज्यादा एरिया इसको कवर करना है। तो आप ये देखते हैं कि ऊपर वाली, ऊपर वाली जो एयर है उसकी वेलोसिटी ज्यादा और नीचे वाले की वेलोसिटी, वेलोसिटी कम।
कम। तो जहां वेलोसिटी कम है वहां प्रेशर ज्यादा और यहां पे प्रेशर कम। तो आप देखेंगे higher pressure to lower pressure इस पे एक फोर्स लगेगा जिसको हम बोलेंगे लिफ्ट, और इस कारण से जो एरोप्लेन है आराम से टेक ऑफ कर सकता है। क्लियर है बात? नाउ तो आप क्या समझ गए कि भाई यहां पर इस कॉन्सेप्ट को हम बोलते हैं डायनामिक लिफ्ट। क्लियर? नाउ इसके अलावा और भी सारे कॉन्सेप्ट्स होते हैं इसके, जैसे कि एटोमाइजर या स्प्रेयर हम इसको बोलते हैं, ये भी बर्नौली के प्रिंसिपल पर बेस्ड है, जो कि कहता है कि प्रेशर और वेलोसिटी इनवर्सली प्रोपोर्शनल है। अभी देखिए होता क्या है कि इसके अंदर, इस स्प्रे के अंदर क्या होता है कि ये एक एयर पंप होता है, एयर पंप नहीं बोलना चाहिए मुझे, सिर्फ क्या बोलना चाहिए, एक एयर कंप्रेसर टाइप होता है। अब यहां से ना ये इसका काम है सिर्फ इस मोटर का कि यहां से ये एयर को बहुत हाई वेलोसिटी के साथ, हाई वेलोसिटी के साथ यहां पर हाई वेलोसिटी एयर को यहां से स्प्रे करेगा या फेंकेगा। अब नीचे एक कंटेनर होगा जिसमें कोई भी पेंट वगैरह हो सकता है या कोई मेडिसिन वगैरह हो सकती है जिसको अपन को स्प्रे करना है, ठीक। तो अभी यहां से एयर आ रही है, अब हाई वेलोसिटी से ये एयर को भेज रहा है, तो यहां पर कैसा रीजन बन गया, ऊपर लो प्रेशर वाला रीजन, जबकि नीचे कैसा है, नीचे नॉर्मल प्रेशर, तो अब ये हायर प्रेशर वाला रीजन हो जाएगा। तो अभी ये जो लिक्विड यहाँ पे भरा हुआ है ये ऊपर की साइड क्या करेगा, ये ऊपर की साइड क्योंकि हायर टू लोअर ये जाएगा और धीमे और इसी तरह से एयर के साथ फिर बाहर निकलने लगेगा। तो ये एटोमाइजर या स्प्रेयर का ये कॉन्सेप्ट होता है, मतलब हायर टू लोअर प्रेशर ये ट्रेवल करेगा। तो बेसिकली इसी तरीके से आप देखते हैं कि जैसे मान के चलिए कहीं कहीं पर जो आंधी तूफान आते हैं तो घर की झोपड़ी उड़ जाती है, टीन शेड वगैरह उड़ जाती है। तो ऐसा क्यों हो पाता है? ऐसा इसलिए हो पाता है कि ऊपर जो आंधी तूफान की जो वेलोसिटी है ये काफी ज्यादा है और ज्यादा होने से प्रेशर हो जाता है कम, और नीचे जो नॉर्मल एयर है उसकी वेलोसिटी तो कम है ही, हाँ, तो नीचे का प्रेशर ज्यादा। तो भाई इसके ऊपर ऊपर की साइड एक लिफ्ट लगेगी, एक फोर्स लगेगा जो कि इस टीन शेड को उड़ा करके ले जाएगा। क्लियर है बात इतनी? तो ये बर्नौली प्रिंसिपल का एक सबसे आसान सा फॉर्म है। अभी हमें बात करनी है इसके थोड़े से बड़े रूप के बारे में, और इसका जो बड़ा फॉर्म है वो हमसे कुछ इस तरीके से कह रहा है। ये जब से हम अगर different area of cross section वाले पाइप के फ्लो के लिए हम बात कर रहे हैं तो उसमें फ्लो का नेचर कैसा है इस चीज को बताने के लिए बर्नौली प्रिंसिपल है या बर्नौली थ्योरम है। अब इसका ये फॉर्म क्या कहता है, तो ये कहता है कि अगर कभी भी किसी भी different area of cross section वाले या अलग-अलग हाइट वाले पाइप से अगर कोई लिक्विड या फ्लूइड फ्लो हो रहा है तो आप देखेंगे कि यहां पर अलग-अलग टाइप की एनर्जी होती है, जैसे कि काइनेटिक एनर्जी, हाँ, या चलो मैं ऐसे बोलूं जैसे कि प्रेशर एनर्जी या काइनेटिक एनर्जी या पोटेंशियल एनर्जी। तो इन तीनों का आप सम अगर करते हैं तो ये सम इस एंड पे और इस एंड पे कांस्टेंट निकल के आता है। कैसा निकल के आता है? कांस्टेंट निकल के आता है। मतलब kinetic pressure energy plus kinetic energy plus potential energy का जो सम होगा, चाहे लिक्विड यहां पर हो या यहां पर हो, ये कैसा होगा? कांस्टेंट होगा।
अगर कहीं पर प्रेशर ज्यादा हो जाएगा तो वहां पर ये बाकी की जो, जो टर्म्स है ये एक दूसरे को कम ज्यादा करके ओवरऑल इस एडिशन को, सम को कांस्टेंट रखेंगी। बात क्लियर है नाउ? तो अभी हम इस चीज को प्रूव करने वाले हैं कि P plus half rho V square plus rho g h is equal to constant. Constant कैसे प्रूव करते हैं भाई? जितना वैल्यू यहां पे निकल गया उतनी वैल्यू यहां पे निकल के आ जाएगी, तो हम इसको कांस्टेंट प्रूव कर देंगे। क्लियर नाउ? अभी आप समझिए, तो इसके लिए हमने क्या किया, हमने मान लिया कि भाई मान के चलो ये हमारे पास एक पाइप है और इस पाइप का जो एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन है वो कुछ इस तरीके से आपको दिख रहा है, ये ज्यादा है और ये कम है। तो यहां पर एरिया कुछ है, वेलोसिटी v1 है, यहां पर एरिया कुछ है और वेलोसिटी मतलब एरिया a2 है और वेलोसिटी v2 है। नाउ अब आप समझो, देखो यहां पर है क्या कि इसकी हाइट हम मान के चलते हैं कि इसकी हाइट है यहां पर h1 और इस वाले हेड की जो हाइट है वो है हाइट है h2, मतलब यहां से लेके पूरे की हाइट है h2, clear, और यहां इस पूरे की हाइट है h1, ठीक। नाउ तो हमने ये कंसीडर कर लिया। नाउ अभी देखो क्या होता है, हमें इस चीज को प्रूव करना है कि बर्नौली ने जो कहा था कि pressure energy plus kinetic energy plus potential energy, इन तीनों का जो सम है ये कैसा है, ये कांस्टेंट है। हाँ, तो देखिए हम क्या करेंगे, तो हमने सबसे पहले लिखा mass per unit time, mass per unit time मतलब rate of flow of mass जो है, ये हमने क्या निकाला था इक्वेशन ऑफ कंटिन्यूटी से, A into V into rho into del T. अगर आपको ध्यान ना आए तो आप इसको अभी यहां देख सकते हैं, क्या निकाला था, A into V into rho into del T, ये निकाला है, तो हमने इसको यहां पर लिख दिया। तो mass per unit time A into V into rho into del T. Now तो m1 के लिए ये निकल के आ गया, m2 के लिए ये निकल के आ गया, और इक्वेशन ऑफ कंटिन्यूटी हमसे ये कहती है a1 v1 is equal to a2 v2 होता है। नाउ तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, सबसे पहले हम निकालेंगे काइनेटिक एनर्जी। क्या निकालेंगे, क्या फाइंड आउट करेंगे, काइनेटिक एनर्जी, या कहूं चेंज इन काइनेटिक एनर्जी, क्योंकि जब लिक्विड यहां से यहां फ्लो होगा तो उसकी काइनेटिक एनर्जी में कुछ चेंज आएगा। तो हमने कहा काइनेटिक एनर्जी एट बी, क्योंकि इस जगह पे देखो मास पर यूनिट टाइम तो सेम है, जितना मास एक सेकंड में यहां से निकलेगा उतना ही मास यहां से एंटर कर रहा होगा, ठीक। तो मास में कोई डिफरेंस नहीं, लेकिन वेलोसिटी इस बी पॉइंट पे ज्यादा होगी क्योंकि एरिया कम है और यहां पे कम होगी वेलोसिटी। तो हमने कहा change in kinetic energy, final kinetic energy minus initial kinetic energy. तो आप देखो बी पॉइंट पे जो काइनेटिक एनर्जी है माइनस ए पॉइंट पे जो काइनेटिक एनर्जी है, सब्ट्रैक्ट करेंगे तो चेंज इन काइनेटिक एनर्जी में मिल जाएगा। तो half m v two square minus v one square, mass per unit time या फ्लो, मास फ्लो रेट तो जो है यहां पर कैसी है, ये सेम है, तो हमने m1 m2 नहीं लिखा, तो क्या लिखा m v two square minus v one square, क्योंकि वेलोसिटी अलग अलग है। तो चेंज इन काइनेटिक एनर्जी की जो वैल्यू है वो हमारे पास ये निकल के आ गई। हमने इस m के प्लेस पर देखो, हमने यहाँ पे लिखा हुआ है m के प्लेस पर या m1 के प्लेस पर जो कुछ भी है हमने a1 v1 rho into del T लिख दिया। क्लियर, आप इसको m1 consider कर सकते हो कि m1 और m2 दोनों एक ही हैं। नाउ अभी देखिए, अभी यहां पर देखो चेंज इन पोटेंशियल एनर्जी, अभी मैं क्या निकालना है, चेंज इन पोटेंशियल एनर्जी। तो चेंज इन पोटेंशियल एनर्जी क्या है भाई, इस पर्टिकुलर पॉइंट पे हमने कहा mgh potential energy होगा, ठीक, mgh, तो mgh2 माइनस mgh1, तो आप ये देखेंगे mgh2 माइनस h1 और उसके बाद m के प्लेस पर फिर से हमने रख दिया a1 v1 rho a1 v1 rho into del T और g के प्लेस पर g रखा हुआ है, ठीक ना। इसके बाद हमने क्या किया, net work done on fluid. देखो क्या हो रहा है कि अगर जो फ्लूइड जो है, हम यहां से फ्लूइड जा रहा है तो यहां से फ्लूइड जा रहा है तो ये फ्लूइड वर्क कर रहा है, क्या कर रहा है, फ्लूइड वर्क कर रहा है। उसके बाद यहां फ्लूइड जाएगा, तो ज्यादा वर्क कौन कर रहा है, मतलब इसने धक्का दिया, अब ये फ्लूइड तो वापस लौट के आने की कोशिश करेगा लेकिन ये फिर भी इसको धक्का देगा। तो work done by fluid at A one, work done on fluid, मतलब ये तो उधर जा रहा है लेकिन इसने धक्का दिया, इसने काम किया, ठीक है। मतलब ये इस साइड से, ये भले यहां से लौटने की कोशिश करेगा लेकिन जबरदस्ती इसको ऊपर धक्का देगा, तो ये जाने की कोशिश करेगा भले ही इस साइड, लेकिन इसको भेजा जाएगा इस साइड क्योंकि पीछे से प्रेशर आ रहा है। तो यहां पे हम लिखेंगे वर्क डन ऑन फोर्स। तो वर्क डन ऑन फोर्स का मतलब है कि ऑपोजिट डायरेक्शन में हमने नेगेटिव साइन ले लिया। तो work done by fluid at A, A पर हमने कितना वर्क किया और बी पर हमने कितना वर्क किया। तो देखो, तो वर्क डन बाय फ्लूइड कितना हो गया, आप देखो ना वर्क में डिफरेंस आ रहा है ना, कैसे आया देखो इस एंड पे से हमने धक्का दिया फ्लूइड में, मतलब फ्लूइड ने इसको पुश किया, अब ऊपर वाला जो फ्लूइड है वो नीचे आने की कोशिश करेगा, तो ऊपर वाला फ्लूइड आने की कोशिश कर रहा है नीचे, लेकिन हमने जबरदस्ती उसको ऊपर भेज दिया, तो यहां पर नेगेटिव वर्क हुआ ना। तो आप वही चीज समझिए कि W is equal to work done by fluid at A minus work done on fluid, है ना। चलिए, तो यहां पे नेगेटिव साइन आपने इसलिए लगा दिया, ठीक। चलिए अभी देखो, तो यहां पर आपको क्या मिल जाएगा, net work done on fluid, fluid पर नेट वर्क डन कितना हुआ, तो फोर्स इंटू आपने क्या लिखा है यहाँ पे कि जैसे इस क्रॉस सेक्शन एरिया में ये कितना ट्रेवल करा होगा, डेल एक्स, ठीक है, कितना ट्रेवल करा होगा ये डेल एक्स, ठीक, in particular time del T. चलिए, तो डेल टी टाइम में डेल एक्स ट्रेवल कर गया होगा ये। नाउ तो आप ये देखो कि फोर्स प्रेशर आपको निकालना वर्क डन, तो वर्क का फॉर्मूला क्या होता है, फोर्स इंटू डिस्प्लेसमेंट। तो आप ये समझो कि force into displacement, force into displacement, तो force F one at point A और डिस्प्लेसमेंट हो गई del x, force into displacement minus force into displacement, यहां पे भी डेल एक्स टू मान लो, ठीक ना। अब फोर्स की जगह हम लिखते हैं pressure into area, pressure into area, और डिस्प्लेसमेंट की जगह आप क्या लिखोगे, वेलोसिटी इंटू टाइम, क्योंकि आपने तो पढ़ा है कि वेलोसिटी इज इक्वल टू होता है del x upon del t, होता है कि नहीं होता, ये आपने पढ़ रखा है, तो यहां से ये बन गया। इसी तरीके से हमने ये बना दिया। नाउ अब आप ये देखो कि यहां पर क्या हो रहा है कि ए टू ए वन को, ए टू ए वन को हम क्या लिख सकते हैं इक्वेशन ऑफ कंटिन्यूटी से, A one A two is equal to क्या होता है, ए टू ए वन, है ना, sorry A two V two is equal to क्या होता है, ए वन we one.
A two V two is equal to A one V one, equation of continuity ये कहती है। तो ए टू we to को आपने क्या लिख दिया, ए वन we one, और यहां पे भी क्या है ए वन we one, तो A one V one del T आ गया कॉमन, यहां क्या बचा P one minus P two. आप ऑब्वियस बात समझो कि इस साइड वाला प्रेशर ज्यादा होगा और इस साइड वाला प्रेशर कैसा होगा, कम होगा, क्योंकि जब ये प्रेशर ज्यादा होगा तभी तो आगे वाले पानी को धक्का दे पाएंगे अपन, इसलिए P1 को अपन को ज्यादा रखना है। क्लियर? Now अभी समझो तो नेट वर्क डन फाइनली क्या होता है, जो भी हम वर्क करते हैं ये वर्क से क्या होता है, ये टोटल, ये देखो net work done is equal to change in kinetic energy plus change in potential energy. जो भी वर्क हुआ उससे काइनेटिक एनर्जी और पोटेंशियल एनर्जी में चेंज हुआ। नाउ तो आप नेट वर्क डन आपने ये निकाला है A one V one del T into P one minus P two, net kinetic energy आपने चेंज इन काइनेटिक एनर्जी निकाला है और चेंज इन पोटेंशियल एनर्जी आपने ये निकाला है। क्लियर? Now आपने यहां से A one V one del T common लिया, यहां से भी A one V one del T common लिया, तो इस साइड वाले A one V one del T से इस साइड वाले दोनों A one V one del T cancel हो गए, ये बचा P one minus P two और यहां पे half rho V two square minus half rho V one square, और इस तरह से ये बच रहा है। अब हमने क्या किया कि वन वन वाले टर्म्स को एक साइड कर दिया और टू टू वाले टर्म्स को एक साइड कर दिया। तो हमें यहाँ पे क्या देखने को मिला कि pressure half rho V square rho g H one is equal to pressure half rho V two square plus rho g H two. तो यहां पर वन पर जितनी टोटल एनर्जी है उतनी टोटल एनर्जी टू पर है। हाँ, तो मतलब इसका sum at, at end one is equal to इन सभी एनर्जी का सम एट एंड टू, ये बराबर है। और ये टर्म कैसा है, तो हम इसको लिख सकते हैं ना कि pressure half rho V square और ये जो रो जी एच है ये कैसा है, कांस्टेंट है। आप इसको स्क्रीनशॉट इसका ले सकते हैं पूरा, ये देखो यहां से स्क्रीनशॉट ले लो आप, ठीक। तो ये बर्नौली थ्योरम का प्रूफ है। क्लियर? डायनामिक लिफ्ट वगैरह हमने समझ ली है। चलिए ठीक, और बर्नौली थ्योरम ये किस किस के लिए एप्लीकेबल है, ये सारी चीजें हमें लिखनी है। लिमिटेशन में क्या कि भाई ये थ्योरम, ये प्रिंसिपल सिर्फ एप्लीकेबल है इनकम्प्रेसिबल फ्लूइड के लिए या स्टीडी फ्लूइड के लिए, इस तरह की चीजें हमें इसके अंदर लिखनी है। नाउ अभी हम नेक्स्ट आ जाएंगे कोहेसिव एंड एडहेसिव फोर्स में। देखिए लिक्विड या जो फ्लूइड जो हमारा होता है उसके बीच में दो टाइप के फोर्सेस होते हैं हमेशा, कोहेसिव एंड एडहेसिव फोर्स। अब कोहेसिव फोर्स होता है सेम काइंड के पार्टिकल्स के बीच में, जैसे वाटर, एक वाटर मॉलिक्यूल दूसरे वाटर मॉलिक्यूल से अगर चिपका रहता है तो हमेशा उसके बीच में कौन सा फोर्स है, कोहेसिव फोर्स है। जबकि एडहेसिव फोर्स क्या होता है कि एक तरह के मॉलिक्यूल दूसरे तरह के मॉलिक्यूल से अगर चिपकते हैं, अट्रैक्ट होते हैं, तो हम इसको बोलते हैं एडहेसिव फोर्स। तो अभी देखिए जरा, यहां पे आपको दो तरह के फोर्सेस देखने को मिलेंगे। जैसे आपने क्या किया कि ऑयल को स्प्रेड कराया वाटर के ऊपर, तो आप देखते हैं कि वाटर के मॉलिक्यूल और ऑयल के मॉलिक्यूल ये अलग अलग हैं, ये अलग अलग देख रहे हो, ऑयल की एक अलग लेयर बन गई, वाटर की एक अलग लेयर है। तो आप यहां पर क्या देखते हैं कि एडहेसिव फोर्स, यहां पर क्या है कि adhesive force between, adhesive force between oil and water is less than cohesive force. समझ गए? हाँ, cohesive force between their own molecule. तो यहां पर क्या हो रहा है कि जब भी एक पार्टिकल दूसरे पार्टिकल से मिलते नहीं है तो वहां पर क्या होता है, कोहेसिव फोर्स ज्यादा है और एडहेसिव फोर्स कम है। जैसे आप पेट्रोल को भी डालेंगे ना इसके ऊपर, तो पेट्रोल भी ऊपर तैराएगी और पानी नीचे, तो उसका मतलब है कि ये मिल नहीं पा रहे हैं, मिल नहीं पा रहे हैं, that means कि वहां पर एडहेसिव फोर्स कम है और कोहेसिव फोर्स ज्यादा है। हाँ, अब देखिए जरा, अब, अब आप क्या देखते हैं, जैसे मान के चलो ग्लास की एक रॉड लिया आपने, क्या ली, ग्लास की रॉड, और उसको या पेपर ले लिया, कुछ भी ले लिया मान के चलो, और उसको पानी में डाल दिया, तो आप क्या देखते हैं कि पानी से वो चीज गीली हो गई, मतलब पानी उसमें चिपक गया, तो वहां पर एडहेसिव फोर्स ज्यादा हो गया और कोहेसिव फोर्स कम हो गया। बोला सर ऐसी कैसी बात है कि अगर आप पानी में किसी को डालोगे तो गीली हो ही जाएगी, बाहर निकालो गीली मिलेगी। तो आप देखो अगर ग्लास रॉड को पानी में डालेंगे तो आप ये देखें ग्लास वाटर के जो मॉलिक्यूल है ये ग्लास से चिपक जाएंगे। इसका मतलब यह हुआ कि यहां पर ग्लास के बीच में और वाटर के बीच में एडहेसिव फोर्स ज्यादा है और कोहेसिव फोर्स उनके बीच में उससे फिर कम है। जबकि अगर आप मरकरी, मरकरी का एक टैंक लें और उसमें ग्लास रॉड को डाल दें तो आप यहां पर देखेंगे कि उस ग्लास रॉड को आप जब बाहर निकालेंगे तो ग्लास रॉड एकदम ड्राई मिलेगी आपको, जरा भी मरकरी नहीं चिपकेगी वहां पे, क्योंकि मरकरी के लिए कोहेसिव फोर्स ज्यादा होता है और एडहेसिव फोर्स कम होता है। मरकरी अपने मॉलिक्यूल्स को एकदम बांध के रखते हैं, मतलब कोहेसिव फोर्स ज्यादा है। क्लियर है? तो आपको यहां पर समझ में आया कोहेसिव और एडहेसिव फोर्स क्या होता है। Now next आप ये देखेंगे कि मॉलिक्यूलर रेंज क्या होता है। मॉलिक्यूलर रेंज शायद हमारे पास ये एक स्लाइड पहले आ गया, तो हमें यहां पर लगाना चाहिए पहले सरफेस टेंशन क्या होता है। देखो सरफेस टेंशन क्या होता है कि बेसिकली लिक्विड की एक टेंडेंसी होती है कि वो कम से कम एरिया को, वॉल्यूम को ऑक्यूपाई करना चाहता है। जैसे कि अगर कभी हम पानी, पानी को आपने देखा होगा, कभी आप एक गिलास के ऊपर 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 भरते चले जाएं तो पानी जो है आसानी से फैलता नहीं है। लिक्विड हमेशा अपने मॉलिक्यूल को कस के बांध के रखता है। लिक्विड हमेशा अपने मॉलिक्यूल को क्या करता है, बांध के रखता है, कस के रखता है। हाँ, इसके अंदर ये अपने अंदर किसी को अलाउ भी आसानी से नहीं करता, समझे। तो बेसिकली क्या होता है कि इस प्रॉपर्टी को हम बोलते हैं सरफेस टेंशन। सरफेस टेंशन क्या है? सरफेस टेंशन एक ऐसी प्रॉपर्टी है जिसमें जो लिक्विड है ये कम से कम एरिया को, कम से कम वॉल्यूम को ये कवर करना चाहता है, कम से कम सरफेस एरिया पर फैलना चाहता है। लिक्विड की प्रॉपर्टी क्या होती है? लिक्विड की प्रॉपर्टी होती है कि ये लिक्विड फैलना नहीं चाहता, समझे? जितनी कम सरफेस ये कवर कर सकता है उतनी कम सरफेस कवर करना चाहता है। तो अगर आप एक ग्लास को ऊपर जितना ज्यादा भरेंगे तब भी आप देखते हैं कि ग्लास अगर यहां तक है तो हल्का सा ऊपर तक ये भर जाता है। क्यों? क्योंकि लिक्विड आसानी से अलग होना नहीं चाहता। तो आप ये देखेंगे, जैसे आप ये देख रहे हो कि ये वाटर है, ठीक। अब इस पे क्या होता है, अब इस पर जो है कुछ मॉस्किटोज वगैरह या कुछ इंसेक्ट वगैरह ये चल सकते हैं। क्यों चल सकते हैं भैया, ये डूबते क्यों नहीं है इसके अंदर? तो बोले हल्के होते हैं, चल कह सकते हैं, तो इसलिए चल सकते हैं। आप क्यों चल सकते हैं? हाँ, इसलिए चल सकते हैं क्योंकि वाटर की सरफेस पे प्रॉपर्टी है, क्या? Surface tension. तो वाटर मॉलिक्यूल एक दूसरे को कस के रखते हैं, एक दो खींच के रखते हैं एकदम, तो ये किसी और को अपने अंदर घुसने की परमिशन नहीं देते, तो ये आसानी से चलते हुए चले जाते हैं। तो सरफेस टेंशन से जो वाटर जो होता है, जो लिक्विड जो होता है, ये कम से कम एरिया को कवर करना चाहता है। हाँ, इसके अलावा आप ये देखें कि वाटर की जो ड्रॉप है ये हमेशा स्फेरिकल ही क्यों होती है, रेक्टेंगुलर या क्यूबॉइडल शेप में क्यों नहीं होती? तो भाई ये जो इसका स्फेरिकल शेप है ये कम से कम सरफेस एरिया कवर करेगा। अगर आप कोई और क्यूबॉइडल शेप वगैरह बनाएंगे तो ज्यादा सरफेस एरिया कवर करेगा, तो इसलिए नेचर में ये टेंडेंसी होती है। मॉलिक्यूलर रेंज क्या होती है सर? ये मॉलिक्यूलर रेंज देखो, मैंने आपको क्या बताया कि हर एक पार्टिकल क्या करता है, कस के रखता है, इसको खींचने की कोशिश करता है। तो भाई आप यहां पर देखेंगे कि हर पार्टिकल की अपनी एक रेंज होती है, तो कोई पार्टिकल कहां तक जो है आ, फोर्स लगा सकता है, दूसरे पार्टिकल को खींच सकता है, इसको हम बोलते हैं मॉलिक्यूलर रेंज। तो आप ये देखेंगे कि मॉलिक्यूलर रेंज जो होती है it is of order of ten to the power minus nine in solid and liquid, है ना। तो आप इसको याद रखें कि भाई ये टेन माइनस नाइन मीटर आप इसको बोले, है ना, इतनी इसकी रेंज होती है ना। अगर हम फॉर्मूले की बात करें, सरफेस टेंशन का फॉर्मूला क्या है? फोर्स अपॉन लेंथ। क्या है सरफेस टेंशन फॉर्मूला? क्या है? Force upon length, force upon length, unit हो जाएगी न्यूटन पर मीटर। क्लियर है ना? आगे बढ़ जाएंगे थोड़ा सा। Now surface energy क्या होती है, देखिए जरा क्या होता है। मान के चलो कि हमारे पास अगर कोई भी ये इस तरह से लिक्विड है, ठीक, तो इसमें आप जानते हैं कि डिफरेंट लेयर होती है। क्या होती है? डिफरेंट लेयर होती हैं। अभी क्या होता है कि अगर नीचे वाले पार्टिकल को ऊपर लेकर के आना है, कहां लेके आना है? ऊपर लेकर के आना है। तो अभी क्या होगा कि एक्चुअल में आप अगर पार्टिकल को ऊपर लेकर के आएंगे, अगर पार्टिकल को जैसे नीचे से लिक्विड को आप ऊपर लेकर के आना चाहते हैं, तो आप देखेंगे कि ऊपर वाली लेयर को स्ट्रेच करना पड़ेगा, तब जाकर के तो आप यहां पर, तब जाकर के तो आप यहां पर क्या करेंगे, इस पार्टिकल को फिक्स कर पाएंगे। आपको इस लेयर को स्ट्रेच करना पड़ेगा, स्ट्रेच करना पड़ेगा, स्ट्रेच करना पड़ेगा, तब जाकर के तो पार्टिकल बन पाएगा। तो बेसिकली क्या है, the extra energy possessed by molecule on surface film of unit area compared to molecule in the interior is called surface energy। ठीक, तो आप देखो यहां पे क्या है, फॉर्मूला क्या है, सरफेस एनर्जी का फॉर्मूला क्या हो गया, सरफेस एनर्जी का फॉर्मूला हो गया work done, work done upon increase in surface area, मतलब W upon del A. That means आप अगर पार्टिकल को नीचे वाली लेयर से ऊपर वाली लेयर तक लाएंगे तो आप ये देखेंगे कि फिल्म को स्ट्रेच करना पड़ेगा, लेयर को स्ट्रेच करना पड़ेगा, एक्सपेंड करना पड़ेगा, अदरवाइज ये परमिशन नहीं देगा, क्योंकि हर पार्टिकल हर मॉलिक्यूल कस के रखा हुआ है लेयर को, हाँ ऊपर वाली सरफेस को। तो आप क्या देखते हैं कि भाई बीच में अलाउ नहीं करेगा तो सरफेस को हल्का सा फैलाना पड़ेगा, तो उसको फैलाने के लिए, इसका एरिया इंक्रीज करने के लिए हमें कुछ वर्क करना पड़ेगा, and that work done per unit area is called surface energy, is called surface energy. Next हमें पढ़ना है excess pressure inside liquid drop. देखिए क्या होता है बेसिकली, जब भी एक लिक्विड ड्रॉप फॉर्म होती है तो उसके अंदर होते हैं छोटे छोटे इनफाइनाइटली स्मॉल वाटर ड्रॉपलेट्स या वाटर मॉलिक्यूल्स। तो इन मॉलिक्यूल्स के बीच में होती है टेंशन, सरफेस टेंशन, है ना। तो होता क्या है कि ये एक दूसरे पे अंदर की साइड फोर्स लगाते हैं तब जाकर के चिपकेंगे, लेकिन जरा सोचो कि इतने ही अंदर की साइड अगर ये फोर्स लगा देंगे तो हमेशा के लिए कोलैप्स नहीं हो जाएगा, ये हो जाएगा ना। तो सभी जो ड्रॉपलेट्स हैं या मॉलिक्यूल्स हैं मिलकर के इस स्फीयर के साइज को, को बाहर से एक फोर्स, बाहर, बाहर की ओर आउटवर्ड एक फोर्स लगाती हैं, जिसके कारण से इसका जो साइज है वो हल्का सा इंक्रीज हो जाता है, जिसको हम बोल, इसको हम बोलते हैं एक्सेस प्रेशर। क्या बोलते हैं? एक्सेस मतलब एक्स्ट्रा प्रेशर। तो आप हमेशा याद रखिए कि एक्सेस प्रेशर हमेशा कहां होगा? इनसाइड। इनसाइड क्या होगा? एक्स्ट्रा मतलब ज्यादा प्रेशर होगा और बाहर की साइड कम प्रेशर होगा, ये आपको ध्यान रखना है। तो हमने माना कि इनिशियली जो वाटर ड्रॉपलेट है या जो लिक्विड ड्रॉप है इसकी रेडियस होगी कैपिटल आर, और इस प्रेशर के कारण ड्रॉप और एक्सपेंड करी और इसकी जो रेडियस है वो डी आर इंक्रीज हो गई। तो फाइनल जो, अ, स्फीयर बनेगा वो कुछ इस तरीके का बनेगा, वाटर ड्रॉपलेट जो होगी, ठीक ना। अभी आपको समझना है कि इन सारे, तो हमें कैलकुलेट करना है कि जो एक्सेस प्रेशर होगा वो कितना होगा। तो यहां पर आप समझिए कि सिग्मा जो है ये है सरफेस टेंशन, क्लियर now. अभी सोचो initial surface area, surface area of sphere क्या होता है? 4 pi r square. Final surface area 4 pi radius का स्क्वायर करते हैं, तो अभी रेडियस बढ़ चुकी है, आर प्लस डेल आर हो चुकी है, तो आर प्लस डेल आर का स्क्वायर। अब अपन क्या करेंगे, 4 पाई को हमने एज it is रखा, अब आर प्लस डेल आर का मतलब ए प्लस बी का होल स्क्वायर अपन ने यहाँ पे ओपन किया, 4 पाई का इंटू कर दिया, तो कुछ ऐसा मिला हमें 4 pi r square 8 pi r d r, मतलब इसका एक बार इंटू इससे और एक बार इसका इंटू इससे, क्लियर ना। अभी क्या हो रहा है, डी आर स्क्वायर, क्योंकि डी आर क्या है, बहुत बहुत ज्यादा छोटी वैल्यू, जैसे अगर आप 0.01 का स्क्वायर करेंगे तो और छोटी वैल्यू आ जाएगी ना, समझे। तो इसलिए हमने इस डी आर को कर दिया neglect, D R square is neglected because it is very small now. तो आप यहां पर देखेंगे फाइनल एरिया इतना हो गया और इनिशियल एरिया इतना हो गया, तो चेंज इन एरिया कितना हो गया, तो आप देखिए चेंज इन एरिया हो गया या इंक्रीज इन एरिया हो गया फाइनल माइनस इनिशियल।
तो फाइनल माइनस इनिशियल करोगे तो यहां से ये कैंसिल हो जाएगा और जो जो चेंज इन एरिया निकल के आया है डेल ए, ये हो गया हमारे पास 8 पाई आर डी आर। क्या हो गया? 8 पाई आर डी आर। इसके बाद देखो आपको पता है कि आपको पता है कि यहां पर ये एक्सपेंड हुई, एक्सपेंड हुई तो इसको हमने क्या पढ़ा? सरफेस एनर्जी। हाँ पढ़ा था ना कि जब भी एक्सपेंड होगी कोई भी सरफेस, जब भी ये सरफेस एक्सपेंड होगी तो हमें कुछ वर्क करना पड़ेगा। तो हमने क्या लिखा भाई? Work done in enlarging drop is equal to increase in surface energy. जब भी हम एक्स्ट्रा वर्क करेंगे ड्रॉप को एनलार्ज करने में तो वो क्या होगा? देखो ये हमने नहीं पढ़ा था इससे पिछली वाली स्लाइड्स पर, इससे पिछली वाली स्लाइड पर हमने क्या पढ़ा है? Surface energy, surface energy E is equal to work done upon change in area, change in area पढ़ा था। तो आप ये देखो कि work done is equal to क्या हो सकता है? Surface energy into change in area. तो वर्क डन का फॉर्मूला क्या बन जाएगा? Surface energy into change in area. अच्छा एक और चीज आपको बताएं, सरफेस एनर्जी को मैं चलो एस ई से मैंने दिखा दिया या सिंपल एस से मैंने दिखा दिया, ठीक। तो आप यहां पर समझो कि सरफेस एनर्जी का फॉर्मूला क्या होता है? फोर्स इनटू ये वर्क अपॉन एरिया। तो वर्क को मैंने लिखा फोर्स इनटू डिस्प्लेसमेंट, डिस्प्लेसमेंट को लिखा एल अपॉन एरिया को लिखा ए इनटू एरिया को लिखा मैंने L into L, length into length, तो मीटर स्क्वायर हो जाएगा। तो एल से एल कैंसिल, तो एक्चुअल में सरफेस जो एनर्जी है that is equal to surface tension. देखो ना प्रूव हो पा रही है, surface energy is equal to numerically equal to surface tension. Clear है नाउ? तो अब आप यहां से देखो कि वर्क डन, क्योंकि आपने यहां पर क्या किया, आपने यहां पर सरफेस को एक्सपेंड किया एक्सेस प्रेशर के कारण, तो उसका मतलब आपको कुछ वर्क करना पड़ा। तो ये जो वर्क डन है that is equal to increase in surface energy. तो वर्क डन का फॉर्मूला क्या हो जाएगा? वर्क डन का फॉर्मूला देखो जरा, वर्क डन का फॉर्मूला हो जाएगा surface energy into change in area. देखो जरा, surface energy, surface energy into change in area. बोला सर सरफेस एनर्जी कहा है, लेकिन यहां पे तो सरफेस टेंशन लिख दिया। तो एक्चुअल में मैंने आपको क्या बताया कि सरफेस एनर्जी और सरफेस टेंशन हम इक्वली प्रूव कर सकते हैं। तो यहां पर आपने फॉर्मूला लगा दिया। तो देखो जरा 8 पाई आर डी आर क्या है? Change in area, change in area. और उसके बाद सरफेस टेंशन को हमने रिप्रेजेंट करा किससे? सरफेस टेंशन रिप्रेजेंट करा सिग्मा से। क्लियर नाउ? तो आप इस तरीके से लिखेंगे। नाउ अब आपको क्या निकालना है? एक्सेस प्रेशर इनसाइड liquid drop. तो आपने क्या देखा, लेकिन वर्क डन, तो ये भी क्या हो गया, ये भी हो गया वर्क डन। लेकिन आपको पता है वर्क डन का फॉर्मूला और क्या होता है, फोर्स इंटू डिस्टेंस या डिस्प्लेसमेंट। तो फोर्स को आपने लिखा प्रेशर इंटू एरिया, डिस्टेंस को आपने लिखा डिस्टेंस। प्रेशर इंटू एरिया क्या था initially four pi r square, distance इसको एक्सपेंड किया आपने परपेंडिकुलर डिस्टेंस dr। तो आप ये देखो, तो वर्क डन का एक फॉर्मूला ये हो गया, एक इक्वेशन और एक इक्वेशन ये हो गई। मतलब आपने यहां पर दोनों वर्क डन को दोनों वर्क डन को कंपेयर कर दिया, ठीक। कंपेयर करने के बाद आप देखेंगे कि सब कुछ कैंसिल हो जाएगा और प्रेशर जो आएगा that will be two sigma upon R, two sigma upon R या टू टी अपॉन आर इसको बोलते हैं टेंशन को, अगर हम टी से रिप्रेजेंट करते हैं तो। देखो ये क्या है, excess pressure inside liquid drop. हमेशा याद रखो कि ड्रॉप में दो सरफेसेस हो गई, अंदर वाली सरफेस को आप नाम दिया कॉन्केव और बाहर वाली को आपने नाम दिया कॉन्वेक्स। तो याद रखो जो एक्स्ट्रा प्रेशर है ये कौन सी साइड है, कॉन्केव वाली साइड है ना। तो आप इसको समझेंगे, जैसे मान के चलो कि अगर अगली बार आपको कुछ इस तरह का मिल जाएगा कोई भी शेप, तो भाई ये क्या है कॉन्केव और ये क्या है कॉन्वेक्स। तो याद रखिए कि यहां पर यहां पर जो आपको मिलेगा देखने को, कॉन्केव में जो प्रेशर होगा वो ज्यादा होगा और कॉन्वेक्स में जो प्रेशर होगा वो कम होगा। लिक्विड वाले केस में टू टी बाय are ये आ, कम या ज्यादा होने वाला है। क्लियर है नाउ? तो अंदर इतना प्रेशर ज्यादा होगा बाहर की कंपैरिजन में। तो बाहर अगर ये एटमॉस्फेरिक प्रेशर है तो अंदर कितना बोलोगे, अंदर बोलोगे एटमॉस्फेरिक प्रेशर से थोड़ा सा टू टी बाय are ज्यादा, ठीक। Now next हम आ जाते हैं एंगल ऑफ कॉन्टेक्ट। तो देखिए बेसिकली एंगल ऑफ कॉन्टेक्ट क्या होता है कि जब हम किसी रॉड को, ग्लास रॉड को या किसी भी रॉड को या किसी ट्यूब को किसी वाटर में या मरकरी में या वाटर में, मतलब किसी फ्लूइड में अगर इमर्स कराते हैं तो हम देखते हैं कि उनका बिहेवियर अलग अलग होता है। जैसे कि ग्लास को अगर हम वाटर में इंसर्ट कराते हैं, इमर्स कराते हैं, तो ग्लास और वाटर के बीच में जो एडहेसिव फोर्स होता है वो ज्यादा होता है। तो ग्लास की दीवारों पर चारों साइड पानी चिपक जाता है, तो हम देखते हैं कि बीच में गड्ढा सा बन जाता है पानी में। हाँ, तो ये जो गड्ढा से जो शेप इसका बन रहा है, इसको शेप को कहा जाता है मेनिस्कस। और इस मेनिस्कस का जो नाम होता है that is concave, मतलब ऊपर से देखने पे कॉन्केव शेप का दिखाई पड़ता है। क्लियर है नाउ? तो ग्लास और वाटर के लिए जो मेनिस्कस बनता है ये बनता है आपका कॉन्केव, और एंगल किस तरह से हम बताएंगे ये भी आपको समझा देता हूं। जबकि मरकरी क्या होती है, मरकरी पानी को पसंद नहीं करती, सॉरी मरकरी किसी और को पसंद नहीं करती है, ग्लास को पसंद नहीं करती है, मरकरी सिर्फ और सिर्फ अपने ही मॉलिक्यूल को पसंद करती है। तो मरकरी ये इस ग्लास से दूर जाने की कोशिश में चारों ओर से, ग्लास की चारों ओर से अंदर की साइड, बीच की साइड आ जाती है, इवन इस ट्यूब में डिप्रेस हो जाती है, नीचे को दब जाती है। तो यहां पर जो शेप आपको देखने को मिलता है इसको मेनिस्कस बोलते हैं, ये मिलता है कॉन्वेक्स शेप, ऊपर से देखने पे कॉन्वेक्स। Now और अगर सिल्वर और वाटर है तो आप ये देखेंगे कि यहां पर ना तो आ, पानी ये चारों साइड से ऊपर उठेगा और ना ही नीचे बैठेगा, तो जो मेनिस्कस जो होगा that will be plane. Angle की बात करें तो एंगल किस तरह से बताया जाएगा, तो देखो यहां पर आपने टेंजेंट ड्रॉ किया आपने, और इस टेंजेंट से नीचे की साइड या मतलब इस सरफेस पे आपने एक लाइन ड्रॉ की और इस एंगल को आपने बोला एंगल ऑफ कॉन्टैक्ट। तो यहां पर आप देखते हैं कि वाटर और ग्लास में जहां पर कोहेसिव फोर्स कम होता है, एडेसिव फोर्स ज्यादा होता है, वहां पे एंगल ऑफ कॉन्टैक्ट 90 डिग्री से कम होता है। जहां पर दोनों फोर्सेस एडेसिव कोहेसिव बराबर होते हैं वहां पर जो एंगल ऑफ कॉन्टैक्ट है एग्जैक्ट 90 डिग्री होता है। और यहां पर एंगल ऑफ कॉन्टैक्ट कैसे बताएंगे, तो आप ये देखिए कि भाई देखो जैसे आपने एक टेंजेंट इस तरह से ड्रॉ किया इस इस मेनिस्कस पे और यहां पे ये ड्रॉ किया सरफेस पे के साथ, आप ये यहां पर देख लें तो ये जो एंगल बन रहा है that angle is greater than 90 degree. तो यहां पर जो ऑब्ट्यूस एंगल बनता है कब, in case of cohesive force greater than adhesive force, clear है? तो हम इसको बोलते हैं एंगल ऑफ कॉन्टैक्ट। चलिए आगे हम बढ़ेंगे, एंगल ऑफ कॉन्टैक्ट किन चीजों पर डिपेंड करता है, ये डिपेंड करता है nature of of solid and liquid, मतलब किस कौन से कौन सा मटेरियल है, किसकी विस्कोसिटी कितनी है, कितना कोहेसिव एडेसिव फोर्स है, इन सारी चीजों पे। अभी हम जानते हैं कैपिलरिटी का कॉन्सेप्ट। देखो कैपिलरिटी क्या होता है, आप समझते हो कि जैसे मान के चलो कभी आपने धागा आ, या कपड़ा या जो है आ, किसी भी तरह का अगर आपने ट्यूब वगैरह पानी में इंसर्ट करते हैं तो कभी-कभी क्या होता है कि पानी जो है या लिक्विड या फ्लूइड जो है वो ऊपर की ओर चढ़ जाता है, आगे बढ़ने लगता है। तो इस कॉन्सेप्ट को हम बोलते हैं कैपिलरिटी। क्या बोलते हैं? कैपिलरिटी। और इस तरह का कैपिलरिटी जो होता है ये आप हर जगह देखने को आपको मिलता है। चाहे आप ये देखें कि आप एक, जैसे आपने देखा है कि मोर के पंख को अगर हम जो है निब में, सॉरी इंक में अगर हम डुबा देते तो इंक हल्की सी ऊपर को चढ़ जाती है। तो ऐसा क्यों होता है? This is due to capillarity. अगर हम एक कॉटन को बत्ती बना करके ऑयल में डिप करा दे तो ऑयल आगे तक बढ़ जाता है। ये क्यों होता है? ये होता है कैपिलरिटी। और कैपिलरिटी में प्रेशर डिफरेंस के कारण से ये फ्लो आगे होता है लिक्विड का, समझे, एक एंड से दूसरे एंड तक। क्लियर है? अभी देखिए आप इसको। तो नेक्स्ट हमें पढ़ना है rise of liquid in capillary tube. देखिए इसको हम एसेंट फॉर्मूला भी बोलते हैं। बेसिकली क्या होता है, जब हम किसी भी कैपिलरी ट्यूब को लिक्विड के अंदर इमर्स कराते हैं तो हमें क्या देखने को मिलता है कि लिक्विड कुछ हाइट तक उठ जाता है, राइज कर जाता है, है ना, कुछ हाइट तक उठ जाता है, राइज कर जाता है। तो कितनी हाइट तक ये राइज कर गया, इसको हम बोलते हैं राइज फॉर्मूला या एसेंट फॉर्मूला, समझ गए। तो ये बेसिकली इस फॉर्मूले में बताना है कि जब हम किसी ग्लास ट्यूब को वाटर में या लिक्विड में उसको इमर्स कराते हैं तो ये कितनी हाइट तक उठ जाएगा लिक्विड, ठीक है। नाउ तो आपको यहां पर सबसे पहली चीज समझनी है कि यहां पर ग्लास और वाटर के लिए जो मेनिस्कस बनता है that meniscus is concave shape. कैसा? कॉन्केव। अभी कॉन्केव में प्रेशर ज्यादा होता है कॉन्वेक्स में, समझो जरा। तो अगर मेरे पास ये इस तरह की एक लिक्विड ड्रॉप है, ठीक, आप समझो ये क्या है, अगर मान के चलो ये ये आसपास लिक्विड अंदर की साइड, समझे। तो अगर मेरे पास ये ड्रॉप है तो पहले ये बताओ कि प्रेशर कहां पे ज्यादा होगा। कॉन्केव में प्रेशर ज्यादा होगा, कॉन्केव साइड प्रेशर ज्यादा होगा, कॉन्केव में प्रेशर ज्यादा है और कॉन्वेक्स में प्रेशर कैसा है, कम होगा, ठीक। अभी आप ये देखो कि ये जो है ये कॉन्केव, ये ए पॉइंट कहां है, कॉन्केव की साइड। तो ए पॉइंट तो अभी बेसिकली हवा में है, लेकिन है तो कॉन्केव की साइड। तो आपको समझना है कि ये इस ए पॉइंट पे कुछ प्रेशर हुआ, जिसको मैंने नाम दिया पी ए, तो लेट से पी ए हो गया एटमॉस्फेरिक प्रेशर। तो आप समझो कॉन्केव साइड प्रेशर ज्यादा होता है और कॉन्वेक्स साइड प्रेशर कम होता है। तो आप ये बताओ कि ये वाला जो बी पॉइंट है ये किस साइड है, कॉन्वेक्स की साइड। तो कॉन्वेक्स की साइड में जो प्रेशर है ये कम होगा, कितना कम होगा, तो टू टी बाय जो भी प्रेशर इस ए पॉइंट पे है कॉन्वेक्स की साइड, उससे टू टी बाय are कम हो जाएगा, उससे टू टी बाय are कम हो जाएगा, है ना। तो आप यहां पर लिख सकते हैं कि जो प्रेशर है, जो प्रेशर है इस पॉइंट बी पे, that will be atmospheric minus two T by, sorry two sigma by R, two sigma by R. ये चीज क्लियर है नाउ। अभी आप यहां पे देखो, अब ये जो आर है, ये कैपिटल आर जो है, ये हमने आपको बताया था जस्ट अभी कुछ टाइम पहले, इस डेरिवेशन से हम ये सारी चीजें कर रहे हैं। ये आर इस कॉन्केव, मतलब इस स्फीयर की रेडियस थी, मतलब यहीं से तो हमने कॉन्केव और कॉन्वेक्स डिसाइड करा हुआ था। तो आपको भी यहां पर यह समझना है कि अगर हम इसको एक स्फीयर के फॉर्म में कन्वर्ट करते हैं तो आपको देखने को मिलेगा कि ये कुछ इस तरीके का बन जाएगा और इसकी कुछ रेडियस होगी that will be capital R. तो हमने कहा कि भाई इसको इसी का एनलार्ज व्यू, ऊपर वाले का इसका हमने एनलार्ज बड़ा व्यू बना के आपको यहां पर दिखाया, यहां पे इस तरीके से ये दिखाया। कहा कि भाई इसकी रेडियस कितनी हो गई, इसकी रेडियस हो गई कैपिटल आर, ये दिखाई पड़ रहा है आपको कैपिटल आर। और इस कैपिलरी की रेडियस हो गई स्मॉल are, कितनी हो गई, स्मॉल are. Meniscus की रेडियस, इसको अगर हम मेनिस्कस को पूरा स्फीयर बना देते तो उसकी रेडियस कैपिटल आर और इसकी रेडियस स्मॉल are. तो इस हिसाब से बेस हमें पता है और हाइपोटेनस पता है, तो हमें कॉस थीटा मिल जाएगा। क्या मिल जाएगा, देखो cos theta, cos theta is equal to base upon hypotenuse, मतलब small R upon capital R. तो यहां से कैपिटल आर की वैल्यू हमें मिल जाएगी। Capital R is equal to क्या बन गया, small R upon cos theta. बोले सर ये क्यों चाहिए, तो अभी तो आपको बताया कि एक्सेस प्रेशर जो है ये कितना है, ये कितना प्रेशर जो है ये इसमें डिफरेंस आ रहा है, प्रेशर का डिफरेंस कितना है, टू सिग्मा बाय are. कितना है, टू सिग्मा बाय are इसमें प्रेशर का डिफरेंस आ रहा है। क्लियर नाउ, तो अब आप P is equal to two sigma by capital R होता है, तो उस कैपिटल R की जगह आपने ये वैल्यू पुट की, small r upon cos theta, small r upon cos theta. तो अगर आप यहां पे वैल्यू पुट करेंगे टू सिग्मा और कैपिटल आर की जगह small r upon cos theta, तो कॉस थीटा चला जाएगा ऊपर, तो यहां से फॉर्मूला बन गया capital P is equal to two sigma cos theta upon R. ठीक, नाउ अब आप समझते हो कि अगर हमें हाइट कैलकुलेट करनी है, कितनी हाइट तक ये वाटर जो है उठ जाएगा, एक्सटेंड कर जाएगा, तो आपको इसके लिए क्या फॉर्मूला लगाना है, simple P is equal to H rho G, और यहां से P की वैल्यू आपको पता है, वो वैल्यू आप यहां पे पुट करेंगे, रो और G as it is put करेंगे, तो यहां से जो H आप फाइंड आउट कर लेंगे that will be ascent formula और height of liquid rise in capillary tube. तो इस तरह से ये ओवरऑल हमारे इस वन शॉट में इस चैप्टर का कंक्लूजन होता है। इस चैप्टर को हम खत्म करते हैं। अब इसके बाद आप इस चैप्टर को अपने थोड़ी सी बुक से पढ़ेंगे, न्यूमेरिकल इसके लगाएंगे, जरूर लगेंगे। आप मुझे बस कमेंट सेक्शन में लिख के बताना। इसके बाद अगर आपको न्यूमेरिकल चाहिए होंगे तो आ, इसके बाद जरूर से मैं आपके लिए सीरीज लेकर के आऊंगा। और हाँ, बहुत टाइम हो गया, करीब दो घंटे की ये वीडियो हो चुकी होगी, मे बी उससे ज्यादा, लेकिन मैंने आपसे एक बार भी नहीं बोला, मुझे कमेंट करके बताना। मैं आपसे अब कहना चाहता हूं कि मुझे कमेंट करके जरूर बताना, अगर ये जो मेहनत आपके लिए आ, सफल हो पाई तो जरूर से मुझे कमेंट सेक्शन में लिख के बताओ, सर मुझे चैप्टर समझ में आया, और आपके कमेंट से मुझे लगेगा कि सच में ये वीडियो आपकी हेल्प कर पाई और मैं आपकी हेल्प कर पाया। अगर आप चाहते हैं कि ये नोट्स आप डाउनलोड कर लें तो इसके लिए आपको हमारा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करना पड़ेगा, जो कि आपको टेलीग्राम पर Abhishek sahu Sir Physics के नाम से मिल जाएगा। तो उस चैनल को जरूर ज्वाइन करो, लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दी है। अगर लिंक फंक्शन नहीं करती है तो वैसे ही जो है इसको टेलीग्राम पे जाकर के सर्च कर लेना। क्लियर है? तो अभी के लिए बस इतना ही, तब तक के लिए thank you so much.